Welcome to our channel. आज हम मेगा एनालिसिस करने वाले हैं 28 दिसंबर से लेकर 13 दिसंबर फेज वन में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ से डायरेक्टली आपके अपकमिंग एग्जाम्स में जो है पूछे जाने वाले हैं, जो अपकमिंग शिफ्ट्स में जो एग्जाम में जो स्टूडेंट एग्जाम देने वाले हैं, phase two, phase three, phase four, phase five में जितने भी फेज होने वाले हैं, तो फर्स्ट फेज का जो है मेगा एनालिसिस करने वाले हैं। और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं from general science, general awareness, current affair, इनको यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसीलिए रिक्वेस्ट है प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं जो पैनिक होकर आगे से बैठे हुए हैं, जिनको जो नर्वस हैं, जिनको डर है कि आगे एग्जाम में क्या होने वाला है, तो उनको एक आइडिया तो कम से कम मिल जाए कि किस तरह जो है यहाँ पे क्वेश्चंस मिल रहा है। और आप भी वीडियो को देख रहे हैं तो लास्ट तक जरूर देखना, डरने कोई भी बात नहीं है। एक दो शिफ्ट जो है इसमें जो है टफ पूछा गया था, बाकी जो मैक्सिमम शिफ्ट थे यहाँ पे रिपीटेड भी क्वेश्चन था, क्वेश्चन ईजी भी थे, मॉडरेट थे, इस तरह जो है चीज़ें यहाँ पे हुई थी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा टाइम यहाँ पे जो है आपका खराब नहीं करेंगे। वीडियो को लाइक जरूर कर देना क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन देखना जरूर। अपकमिंग जो एग्जाम्स होने वाले, जो शिफ्ट्स होने वाले हैं, इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ताबड़तोड़ जो है यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है पूरा यहाँ पे डिस्कस कर देंगे ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो फाइनली स्टार्ट करते हैं। बस आपका काम इतना है कि लाइक कर देना और शेयर कर देना। तो यहाँ पे सीईओ ऑफ माइक्रोसॉफ्ट पूछा गया, जितने भी इंपॉर्टेंट कंपनीज हैं उनका जो है सीईओ एमडी बिल्कुल देख के जाना है, बार बार पूछे जा रहे हैं, बार बार ये क्वेश्चन बना भी है दो तीन बार। तो यहाँ पे जो है सत्य नडेला जो है, he is the CEO of Microsoft. Formula of laughing gas पूछा गया था, वैसे तो General Science से बहुत कम क्वेश्चन बने फेज वन में, लेकिन फेज टू में हो सकता है। तो केमिस्ट्री से कुछ जो है फार्मूला इनिशियली पूछे गए थे, तो फार्मूला ऑफ लाफिंग गैस पूछा गया था, तो इसका जो फार्मूला है ये है N two O. Rank of India in global hunger index पूछा गया था 2020 में, अगर देखें तो 94 जो है इंडिया का रैंक है। तो अलग अलग इंडेक्सेस में जो रैंक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछे जा रहे हैं। तो 94 इंडिया का रैंक था out of 107 countries. United Nation secretary general के बारे में पूछा गया था, तो करेंटली जो सेक्रेटरी जनरल हैं ये हैं एंटोनियो गुटेरेस जो है ये सेक्रेटरी जनरल हैं। भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में पूछा गया था, कौन सा गैस था, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। आगे जो है आपको ये क्वेश्चन बार बार देखने मिलेगा क्योंकि अलग अलग शिफ्ट्स में जो है रिपीटेड है। तो ये जो है मिथाइल आइसोसाइनेट जो था ये गैस प्रेजेंट था। पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था ये पूछा गया है, तो ये जो है सिक्सटीन अक्टूबर 1905 में हुआ था। ये भी क्वेश्चन काफी बार जो है अलग अलग जो है फिर, फिर शिफ्ट्स में रिपीट हुए हैं। लॉर्ड कर्जन के द्वारा जो है ये किया गया था, तो ये भी पूछा गया है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पूछा गया है, करेंटली कौन है, जस्टिस शरद अरविंद बोबडे जो है, he is the chief justice of India. Gobi desert कहाँ पे है, कौन से कंट्री में है, तो ये जो है मंगोलिया में प्रेजेंट है। हेड ऑफ डीआरडीओ पूछा गया है, ये हेड पूछा जा रहा है बार बार, सीईओ हेड हमने बताया है, ये आपको पढ़ के जाना है ये टॉपिक। तो डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जो है, he is the head of DRDO. Eighth schedule of constitution consist of how many language यहाँ पे पूछा गया। जितने भी इंपॉर्टेंट स्केड्यूल्स हैं जरूर देख के जाना, स्केड्यूल से क्वेश्चन बन रहे हैं। Static Gk में सब कवर अप कर दिया। हमारे Static Gk जो playlist है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। सत्तर से ज़्यादा हमने वहाँ पे वीडियो बनाया है और लगभग जो है बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ से बने हैं फेज वन में। तो Static Gk के जितने वीडियोज हैं जो आपने नहीं पढ़ा है, जो आपको रिविजन करना है, वो सारे बिल्कुल करके जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है Static Gk का।
एट्थ स्केड्यूल जो है इसमें कितने लैंग्वेज दिए गए हैं, इसमें जो है 22 लैंग्वेज जो है ये दिए गए हैं। टोटल जो है 12 स्केड्यूल है। Swaraj is my birth right किनके द्वारा कहा गया था, तो लोकमान्य तिलक के द्वारा जो है ये कहा गया था। CM of Arunachal Pradesh in initial जो फेज हुए थे, जो शिफ्ट हुए थे, यहाँ पे सीएम गवर्नर पूछा गया। लास्ट के शिफ्ट में जो है सीएम गवर्नर नहीं पूछा गया था, तो आपके साथ भी वही होगा। फेज टू में जो एग्जाम देने वाले हैं गेट रेडी, फेज थ्री में भी जो देने वाले हैं इनिशियल फेज में पूछा जा रहा है, हो सके कि बाद में भी पूछा जाए, लेकिन ये पूछा जा रहा है। तो सीएम जो है अरुणाचल प्रदेश के ये है Pema Khandu. Second battle of Panipat के बारे में पूछा, पूछा गया था। हिस्ट्री से बहुत ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं और करंट अफेयर से। तो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत जो है कब लड़ा गया था, 1556 में यहाँ पे लड़ा गया था। खास करके यहाँ पे ईयर पूछा जा रहा है, पूरा एक्यूरेट डेट याद रखने की जरूरत नहीं है। यहाँ हेमू और मुगल जो है एम्परर जो थे अकबर, इनके फोर्स के साथ जो है ये लड़ाई हुआ था। फर्स्ट सेंसस ऑफ इंडिया के बारे में पूछा गया था, तो पहला सिंक्रोनस सेंसस ऑफ इंडिया जो हुआ था ये 1881 में हुआ था। फर्स्ट इन इंडिया से काफी सारे सवाल बने। Static Gk का हमारा पहला वीडियो है, तो Static Gk playlist में जैसे ही आप जाएंगे ये सब बिल्कुल आपको देखने मिल जाएगा। Disease cause by deficiency of vitamin D पूछा गया है, तो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, दोनों ऑप्शन एक ही साथ नहीं होगा क्योंकि रिकेट भी होता है, ऑस्टियोमलेशिया भी होता है by deficiency of vitamin D. Nobel prize in economics 2020 पूछा गया। हाँ, नोबेल प्राइज से सवाल बने हैं 2019, 2020 दोनों का जो है, दोनों से सवाल बने हैं, तो बिल्कुल नोबेल प्राइज जो है ये तैयारी करके जाना। रॉबर्ट बी विल्सन इनको मिला था, साथ में पॉल मिलग्राम जो है इनको, इन दोनों को मिला था। बैटल ऑफ प्लासी के बारे में पूछा गया था और ये क्वेश्चन जो है लास्ट शिफ्ट की तरफ भी बैटल ऑफ प्लासी से कुछ सवाल बने थे। सिराजुद्दौला से जो है बने थे, लास्ट इंडिपेंडेंट नवाब ऑफ बंगाल थे सिराजुद्दौला, रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुआ था। डेट यहाँ पे शायद पूछा गया था 1757 में ये हुआ था। गवर्नर ऑफ राजस्थान पूछा गया था, कलराज मिश्रा जो है ये करंटली गवर्नर है, श्री कलराज मिश्रा जो है he is the governor of Rajasthan. Gol Gumbaz कहाँ है पूछा गया था, लोकेटेड कहाँ है, तो विजयपुर, बीजापुर कर्नाटका में ये लोकेटेड है। Gas exchange in plant take place through tiny holes, तो इसे क्या कहते हैं, बायोलॉजी से सवाल था, तो इसे सिंपल है, बहुत आसान है, स्टोमेटा कहते हैं। बेरिंग स्ट्रेट जो है ये दो कौन से दो कंट्री को सेपरेट करता है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट स्टेट्स हैं इसे भी देख लेना, ये भी प्रेजेंट है Static Gk playlist में। रसिया और यूनाइटेड स्टेट्स को जो है सेपरेट करते हैं। यूनाइटेड स्टेट्स का अगर हम देखें तो अमेजॉन और रसिया को खास करके ये सेपरेट करते हैं। फुल फॉर्म ऑफ सीपीयू पूछा गया था, Computer Abbreviation से काफी सारे सवाल बने हैं। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बिल्कुल बेसिक सा सवाल है, स्टैंडर्ड फोर जो है क्लास का ये सवाल है। स्टडी ऑफ हार्ट को क्या कहा जाता है, कार्डियोलॉजी कहा जाता है। स्टडी ऑफ किडनी भी पूछा गया था, स्टडी ऑफ किडनी को नेफ्रोलॉजी कहा जाता है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे के बारे में पूछा गया था, 8 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। First CEO of Indian railway पूछा गया था, तो हाल ही में बनाया गया है, तो करंट अफेयर्स तो सवाल बन रहे हैं। तो विनोद कुमार यादव जो है ये चेयरमैन थे, अभी इन्हें जो है सीईओ बनाया गया है। रेलवे के इतिहास में जो है पहली बार हुआ है। यहाँ पे एफ सेवन की जो है इसका फंक्शन क्या है, तो जितने भी फंक्शनल की है उनका फंक्शन क्या है ये बिल्कुल आपको देख के जाना है, ठीक है। जितने भी 12 फंक्शनल की है उनका बिल्कुल देख के जाना। तो F seven basically spelling check करने के लिए यूज किया जाता है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहाँ होने वाला है, तो ये कतर में होने वाला है। जलियांवाला बाग मैसेकेयर जो है कब हुआ था, इससे भी काफी ज्यादा क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो ये जो है थर्टीन अप्रैल 1919 को हुआ था। वर्ल्ड कप से भी जो है काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसी बार जो है ये पूछा गया था विनर कौन थे 2018 का, 2022 का। अपकमिंग जितने भी स्पोर्ट्स इवेंट होने वाला है दो हज़ार तीस चौंतीस तक, उस पर भी वीडियो बना दिया है, वो भी कवर अप कर दिया गया। तो ये सब वीडियो बिल्कुल देखना और जिस तरह क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे उसी तरह हमने वीडियो को भी अपना डिजाइन किया। तो रिसेंटली जितने वीडियो अपलोड किए गए सबको देख के जरूर जाना, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। येन इज करेंसी ऑफ, तो येन जो है ये जो है जापान का ये करेंसी है। फार्मूला ऑफ हेवी वाटर पूछा गया है तो डी टू ओ जो है इसका फार्मूला यहाँ पे है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड इसका फुल नेम है। ड्यूटेरियम जो है it is the heavier isotope of ये hydrogen, that's why it is called heavy water. G T G twenty summit, sorry G twenty summit जो है 2020 का, ये कहाँ जो है ये किसके द्वारा चेयर किया गया था, तो ये सऊदी अरेबिया के द्वारा जो है चेयर किया गया था। आगे जो है समिट्स कहाँ होने वाले हैं ये सब बिल्कुल देख लेना, अपकमिंग समिट्स पे भी वीडियो बना दिया। अब हम डिस्कस नहीं करेंगे किस पे वीडियो, सब पे ऑलमोस्ट वीडियो बना दिया है। डायरेक्ट यहाँ पे डिस्कस करते हैं क्वेश्चन आंसर, क्योंकि टाइम वेस्ट हो रहा है। बस Static Gk playlist में जाना, करंट अफेयर के प्लेलिस्ट में जाना, सबका प्लेलिस्ट मिल जाएगा, लेकिन Static Gk playlist में जाना मत भूलना क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमने कवर अप किया है। अब डायरेक्ट हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं क्योंकि बार बार इसके ऊपर सबके ऊपर वीडियो हमने बना दिया है। जिस तरह क्वेश्चन पूछे जा रहे थे उस तरह हमने वीडियो डिजाइन करके भी लगातार जो है हमने अपलोड किया है, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। जो भी वीडियो चाहिए जिसके रिलेटेड हमारे चैनल में आपको मिल जाएगा। तो चलिए आप बिना टाइम वेस्ट करते हुए डायरेक्टली क्वेश्चन और आंसर, क्वेश्चन और आंसर यहाँ पे डिस्कस करते हैं। National aquatic animal of India पूछा गया था, तो रिवर डॉल्फिन जो है it is known as national aquatic animal of India. Inventor of dynamite यहाँ पे पूछा गया था, अल्फ्रेड नोबेल जो है he was the inventor of dynamite. Theme of world environment day 2020 theme पूछा गया था, सेलिब्रेटिंग बायोडाइवर्सिटी जो था ये थीम था। मोपिला रिविलियन के बारे में पूछा गया था, मोपिला राइट के बारे में भी जो है राइट भी से कहा जाता है, took place in Malabar region in Kerala, कहाँ पे हुआ था, कौन से स्टेट में हुआ था पूछा गया था, केरला में हुआ था, 1921 में हुआ था। अगेन ये जो है क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है बाद में। चेयरमैन ऑफ बाफ्टा पूछा गया था, तो यहाँ पे कृष्णेंदु मजुमदार जो है he is the chairman of BAFTA. New height of Mount Everest, हाल ही में जो है नया हाइट जो है मेजर किया गया था, तो यहाँ पे हमने एक्यूरेट जो है यहाँ पे हाइट आपके लिए मेंशन कर दिया है। तो करंट अफेयर से जो रिसेंटली क्वेश्चंस भी काफी सारे बने हैं। 8848.86 मीटर इसका प्रेजेंट हाइट है जो रिसेंटली जो मेजर किया गया है। सीईओ ऑफ पेटीएम पूछा गया है, विजय शंकर शर्मा जो है he is the CEO of Paytm, chief executive officer of Paytm. Founder of slave dynasty पूछा गया था, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है he was the founder of slave dynasty. PH value of blood पूछा गया था, तो ये रेंज है, इसके इस रेंज के अंदर जो भी ऑप्शन आपको मिलेगा ये सही जवाब है, 7.35 to 7.45। Highest civil servant of union government जो है ये पूछा गया है, तो कैबिनेट सेक्रेटरी जो होते हैं he is the highest civil servant of union government. Governor of Telangana पूछा गया था, डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन जो थे ये जो हैं currently she is the governor of Telangana. Swaraj as a national demand was first demanded by which of the following leaders, तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा डिमांड किया गया था। कौन से कांग्रेस सेशन में, ये जो है आईएनसी के 1906 सेशन में डिमांड किया गया था। Which blood group is universal acceptor, तो ए बी प्लस जो है ये यूनिवर्सल एक्सेप्टर है। यूनिवर्सल डोनर पूछा जाएगा तो ओ नेगेटिव यूनिवर्सल डोनर है। ऑस्कर 2020 बेस्ट पिक्चर किसे दिया गया है, तो बेस्ट मोशन पिक्चर जो दिया गया है ये पैरासाइट को दिया गया है। Indian National Congress के बारे में पूछा गया था, फाउंडेड बाय शायद पूछा गया था, तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा ये खोजा गया था। It was founded in 1885।
Highest mountain peak located in India, तो कंचनजंगा इसका सही जवाब है, बिल्कुल जो है आसान सा सवाल बना था। चेयरमैन ऑफ कोल इंडिया पूछा गया था, mister Pramod Agarwal is the chairman of Coal India. Bile is secreted by, bile is secreted by liver. H T T P का फुल फॉर्म पूछा गया था, हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर लैंग्वेज जो है इसका फुल फॉर्म है। बाइल का फंक्शन क्या आगे चल के पूछा जा सकता है और कहाँ पे स्टोर होता है, तो बाइल जो है गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है, फंक्शन है ये फैट को डाइजेस्ट करने में मदद करता है। Was the father of Mughal emperor Babur यहाँ पे पूछा गया है, उमर शेख मिर्जा जो थे, he was the father of Mughal emperor Babur. तो बाबर ने इन्होंने स्थापना किया था मुगल अंपायर का। उसके बाद क्वेश्चन बना है सुरेश्वर टेम्पल जो है ये कहाँ पे प्रेजेंट है, ये डेडिकेटेड टू लॉर्ड शिवा है, ये प्रेजेंट है आसाम में। जीएसटी का फुल फॉर्म ये पूछा गया था, या जीएसटी का फुल फॉर्म भी एक बार पूछा गया था, और एक बार पूछा गया था GST is which kind of tax, ये भी आसान सा है, तो इनडायरेक्ट टैक्स है, जीएसटी इज इनडायरेक्ट टैक्स. तो कौन से डायरेक्ट टैक्स हैं, कौन से इनडायरेक्ट टैक्स हैं, बिल्कुल देख लेना, ठीक है। यहाँ से जो है सवाल बनते हैं, टैक्स के रिलेटेड सवाल बने, इकोनॉमिक्स से भी इस बार सवाल बने हैं। पिछले जो एग्जाम्स अगर हम देखें तो यहाँ पे इकोनॉमिक्स उतने ज़्यादा सवाल नहीं बने थे, लेकिन इस बार इकोनॉमिक्स के रिलेटेड, बैंकिंग के रिलेटेड सवाल बने हैं। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का थीम क्या था 2018 का, लेकिन यहाँ पे पूछा गया था, देखिए 2018, 19, 20 का करंट अफेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके 2019 का। ये जो है एनालिसिस करने के बाद ये पता चला है। तो ये था बीट प्लास्टिक पोल्यूशन जो था, ये थीम था 2018 का। फार्मूला ऑफ स्लेक्ड लाइम यहाँ पे पूछा गया है, तो फार्मूला बार बार पूछे जा रहे हैं, केमिस्ट्री का फार्मूला देख के जाना, बेसिक फार्मूला वीडियो है ऑलरेडी प्रेजेंट है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है इसका फार्मूला है C O C A O H whole two इसका फार्मूला है। सीएम ऑफ केरला पूछा गया था, Pinarayi Vijayan, Shri Pinarayi Vijayan is the CM of Kerala. Current PM of Japan पूछा गया था, Yoshihide Suga is the current PM of Japan. तो यहाँ पे गलती मत करना, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन डे के बारे में पूछा गया था, संविधान दिवस कब मनाया जाता है, 26 नवंबर को ये मनाया जाता है। सांची स्तूपा डेजिग्नेटेड ये UNESCO world heritage site in, तो ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था, कौन से ईयर में जो है सांची स्तूपा को जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो है जगह मिला था, इसे जो है रजिस्टर किया गया था या फिर इसे जो है यहाँ पे डेजिग्नेट किया गया था, तो ये था 1989 में जो है ये डेजिग्नेट किया गया था। आगे चल के सांची स्तूपा से भी क्वेश्चन बना है, तो डायरेक्ट इनडायरेक्टली क्वेश्चन बन ही रहे हैं, रिपीटेड भी आपको देखने मिलेंगे। थोड़ा सा अगर आधा हम वीडियो खत्म कर देंगे उसके बाद देखिएगा कितने सारे क्वेश्चन जो है रिपीटेड है, तो ये बहुत ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। इसीलिए डू शेयर दिस वीडियो, ये बार बार रिक्वेस्ट है कि शेयर जरूर करना, इसमें कोई जो है कमी मत रखना, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। बहुत सारे स्टूडेंट को इस तरह का वीडियो का रिक्वायर्ड है, बहुत सारे स्टूडेंट पैनिक भी हैं कि किस तरह क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। एक बार ये वीडियो को पूरा आप देख लेंगे, आप में ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंट आ जाएगा, और इसके साथ साथ जो चीज़ मिसिंग भी है वो भी आप पढ़ के रिविजन करके आराम से जा सकते हैं। फर्दर एवोकेशन ऑफ मोहनजोदारो, ये जो है बुक का ऑथर पूछा गया था, ई जी एच मैके जो है, he is the author of this book. Fundamental right in India has been taken from, तो ये यूएसए से लिया गया है। स्रोत भारत संविधान के संविधान के जो स्रोत हैं इनको बिल्कुल पढ़ के जाना है, क्या चीज़ कहाँ से लिए गए हैं। सीएम ऑफ तमिलनाडु पूछा गया है, Edappadi K Palaniswami is the CM of Tamil Nadu. The world's longest highway tunnel पूछा गया, अटल टनल इन रोहतांग जो है ये प्रेजेंट है, रोहतांग में ये प्रेजेंट, रोहतांग में ये जो है प्रेजेंट है। इंडिया का पूछा जाए भी तो ये सेम होगा, वर्ल्ड का अगर लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है तो यहाँ पे जैसे हमने कहा था जीएसटी से पहले क्वेश्चन बना था, देखिए जीएसटी का फुल फॉर्म भी यहाँ पे पूछा गया है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स का फुल फॉर्म है। गीता गोविंदा वाज रिटन बाय, तो ये जयदेवा के द्वारा लिखा गया। जो एंशियंट बुक है एंड देयर ऑथर्स, यहाँ से भी क्वेश्चन बन रहा है तो देख के जाना। खास करके जो करंट अफेयर से बन रहा है, जो फेमस हिस्टोरिकल बुक्स हैं उनसे बन रहा है और नोबेल से बन रहा है। और यहाँ पे जो पुराने जो एंशियंट बुक्स हैं, ancient book and their writers, ये बिल्कुल देख के जाना। तो गीता गोविंदा जो है it was written by Jaydev. Adobe के सीईओ पूछा गया है शांतनु नारायण। खास करके यहाँ पे सीईओ, उन सीईओ के बारे में पूछा जा रहा है जो कि इंडियन सीईओ है, फॉरेन कंपनी में जो इंडियन सीईओ है इनके बारे में ज़्यादातर पूछा गया है। कुछ कुछ बाहर के भी पूछा गया है लेकिन ज़्यादातर यही हुआ है जो फेज वन में अगर हम देखें तो। Session of Indian National Congress presided by Mahatma Gandhi 1924 का सेशन जो है प्रिसाइड किया गया था and it was the only session was presided by Mahatma Gandhi. It was the Belgaum session of 1924। INC से बहुत सारे सवाल बने, इसीलिए स्पेसिफिक वीडियो भी बना दिया है उसके ऊपर। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है कब एस्टेब्लिश हुआ था, तो 1936 में एस्टेब्लिश हुआ था। आगे ये हैली नेशनल पार्क से के नाम से भी जाना जाता था, शायद ये भी सवाल बना है। कहाँ पे प्रेजेंट है? उत्तराखंड में प्रेजेंट है। ए एस सी आई आई जो है इसका फुल फॉर्म पूछा गया, बाद में ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट भी हुआ है। तो American standard code for information interchange जो है इसका फुल फॉर्म है। Computer Abbreviation बिल्कुल देख के जाना, यहाँ से सवाल बन रहे हैं। इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे प्रेजेंट है? न्यू दिल्ली में प्रेजेंट है। जितने भी इंपॉर्टेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट है देखना है आपको। मैग्नीफेरा इंडिका जो है इसके कॉमनली क्या कहा जाता है, तो ये जो है मैंगो कहा जाता है। साइंटिफिक नेम जो है, साइंटिफिक नेम बार बार पूछे गए हैं, बहुत सारे शिफ्ट में जो है पूछे गए हैं। Total number of high court in India, तो यहाँ पे total number of high court in India is total number अभी करंटली जो है ये है 25। गवर्नर ऑफ आरबीआई पूछा गया है, तो ये जो है ड्यूरिंग डिमोनेटाइजेशन, तो ये उर्जित पटेल उस समय जो है गवर्नर थे। Cabinet mission was sent to India, तो कब जो है कैबिनेट मिशन इंडिया आया था, ये सब बिल्कुल आपको देखना है। क्रिप्स मिशन, कैबिनेट मिशन, ये सब इंडिया कब आया था, क्या हुआ था, ये सब बिल्कुल आपको देखना है। साइमन कमीशन कब इंडिया आया था, तो ये सब जो है काफी सारे क्वेश्चन यहाँ से बन रहे हैं। फरवरी 1946 में कैबिनेट मिशन इंडिया आया था। Chief guest of 2020 Republic Day यहाँ पे पूछा गया ऑफ इंडिया, तो जैर बोल्सोनारो जो थे ये he is the current president of Brazil और इन, ये जो है चीफ गेस्ट बन के आए थे 2020 का रिपब्लिक डे। 2021 का जो है पीएम ऑफ यूके को बुलाया गया था, लेकिन उन्होंने जो है मना कर दिया, तो अभी जो है डिसाइड नहीं हुआ है who will be the next जो है रिपब्लिक डे में कौन आने वाले, लेकिन 2021 का भी डिसाइड नहीं हुआ है। अगर पूछा जाए कि किन्हें बुलाया गया था, तो वो जो है जो यूके के पीएम है उनको बुलाया गया था। यूनिसेफ हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो ये न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से बिल्कुल सवाल बन रहे हैं। हुमायूं नामा किनके द्वारा लिखा गया, तो गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया है। She was the half sister of Humayun. Full form of H L L पूछा गया है, हाई लेवल लैंग्वेज का फुल फॉर्म है। Which country is not not a member of SAARC पूछा गया है। आगे चल के सार्क का हेडक्वार्टर और शायद ये भी पूछा गया है कि मेंबर कौन नहीं है या मेंबर कितने मेंबर्स हैं, ये पूछा गया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सात कंट्री जो है मेंबर है, सबका नाम मेंशन कर दिया है। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, मालदीव्स, Pakistan and Sri Lanka, ये जो है कंट्री ये मेंबर है, they are the SAARC member. Fifteenth finance commission chairman यहाँ पे पूछा गया, एन के सिंह जो है, he was the fifteenth finance commission chairman. DHCP का फुल फॉर्म पूछा गया था, डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल इसका फुल फॉर्म है। जोजिला पास कहाँ पे लोकेटेड है, इंपॉर्टेंट पासेस देख के जाना, Static Gk playlist में यहाँ पे सब है। यहाँ पे जोजिला पास जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, लद्दाख में लोकेटेड है। First nuclear reactor of India जो है ये अप्सरा जो है, it was the first nuclear reactor of India. Operation Green is related to stabilise supply of tomato, onion and potato, तो इससे रिलेटेड है ऑपरेशन ग्रीन। बरदोली सत्याग्रह के बारे में पूछा गया था, तो ये डेट पूछा गया है ज़्यादातर यहाँ पे, तो यहाँ पे 1928, सिर्फ आप ईयर भी याद रखेंगे तो भी बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि यहाँ पे ईयर तक याद रखना भी काफ़ी है, क्योंकि एक्यूरेट डेट नहीं पूछा जा रहा है। सूरत गुजरात में हुआ था, लेड किया गया था भाई Sardar Vallabh Bhai Patel. Capital of South Africa पूछा गया था, तो हो सके कि तीनों कैपिटल देखिए ऑल ऑफ the above भी हो सकता है या फिर इनमें से कोई एक हो सकता है। तो capital of South Africa Cape Town, Pretoria and Bloemfontein जो है, they are the three capitals of South Africa. Commonwealth game 2022 के बारे में पूछा गया था कहाँ पे होगा, तो ये बर्मिंघम यूनाइटेड किंगडम में जो है ऑर्गेनाइज किया जाएगा। OECD का पूछा गया था, organisation for economic cooperation and development, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। Which state was found in the year 2014, तो तेलंगाना जो है ये 2014 में बना था। इसी तरह जो जो अलग अलग स्टेट का फॉर्म हुए हैं पूछा गया है, जैसे साल 2000 में कौन से स्टेट फॉर्म हुए हैं, जैसे छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड, ये सब बने थे साल 2000 में, तो ये सब सवाल बार बार बने हैं, रिपीट भी हुए हैं। Bridge connected north eastern state Assam and Arunachal Pradesh, तो धोला सदिया ब्रिज से काफ़ी सारे क्वेश्चन बने हैं, और जो है किन के नाम पे है अभी रखा गया है, तो भूपेन हजारिका जो है इनके नाम पे ही रखा गया है इस ब्रिज का नाम। तो ये धोला सदिया ब्रिज जो है it connects Assam and Arunachal Pradesh. Birth name of Mahavir पूछा गया है, इसी तरह बर्थ नेम सबका जान के जरूर जाना, जैसे बुद्धा का बर्थ नेम क्या था, ये सब बिल्कुल आपको जान के जाना है। महावीरा का बर्थ नेम जो था ये था वर्धमाना जो था, ये महावीरा का बर्थ नेम था। Golden quadrilateral scheme started by which PM prime minister के, कौन से प्राइम मिनिस्टर के द्वारा स्टार्ट किया गया था, तो अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा स्टार्ट किया गया, किया गया था, जनवरी 1999 में स्टार्ट किया गया था। बहुत बार ये भी सवाल बने हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के रिलेटेड, ये भी सवाल बने हैं कि इनमें से कौन सा जो है सिटी को कवर अप नहीं किया गया है विद इन गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, तो ये भी क्वेश्चन बने हैं। जो भी क्वेश्चन बने हैं फिर रिलेटेड उससे भी आगे चल के जो है क्वेश्चन बनते गए हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। Nipah virus was spread in which state, तो पहली बार ये जो है केरला में पाया गया था, केरला में स्प्रेड था। बैटल ऑफ बक्सर के बारे में पूछा गया था, किन के साथ लड़ा गया था, बिल्कुल देखना, जितने भी इंपॉर्टेंट बैटल्स हैं कवर अप कर दिया है। Static Gk आप देखते जाना, प्लेलिस्ट में सब है। ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर 1764 में जो है ये हुआ था। तो चीफ जस्टिस जो जिन्हें नॉमिनेट किया गया है राज्यसभा में रिसेंटली पूछा गया था, तो रंजन गोगोई जो थे, he was the former chief justice of India, जिन्हें नॉमिनेट किया गया था राज्यसभा में। कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया यहाँ पे पूछा गया है, तो कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया जो है ये है जकार्ता जो है ये कैपिटल है ऑफ इंडोनेशिया।
ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 के बारे में पूछा गया था, फिर आगे चल के 2020 के बारे में भी पूछा गया। तो इसी तरह जो है क्वेश्चंस बार बार फ्रेम किए जा रहे हैं। तो जितने भी ग्रैंड स्लैम है उनको देख के जाना है, इंपॉर्टेंट ग्रैंड स्लैम, साथ में important tennis tournament already present है इस सारे वीडियो हमारे चैनल में। तो ये जो है नोवाक जोकोविक मेन सिंगल में पूछा गया था, आगे चल के 2020 में वुमेन सिंगल भी पूछा गया, तो नोवाक जोकोविक जो थे ये विनर थे। SI unit of power of lens पूछा गया था, तो डायप्टर जो है इसका एसआई यूनिट है। फार्मूला ऑफ मीथेन पूछा गया था, बेसिक जो है यहाँ पे सवाल है, फार्मूला पूछे जा रहे हैं, थोड़ा सा बेसिक फार्मूला जरूर देके जाना, सी एच फोर इसका फार्मूला है। प्रेसिडेंट ऑफ I N C nineteen thirty one, तो वल्लभ भाई पटेल जो थे Indian National Congress session 1931 के ये प्रेसिडेंट थे। OLE का फुल फॉर्म पूछा गया था, object linking and embedding, embedding जो है इसका फुल फॉर्म है। Maximum number of seat in Rajya Sabha तो 250 है, लोकसभा में कितना है 552 है जो है मैक्सिमम सीट लोकसभा में। ये सब बिल्कुल देखना है कितना सीट कहाँ पे है, या फिर एज भी पूछा जाता है, minimum age required for to be the member of Rajya Sabha, Lok Sabha, panchayat member होने के लिए कितना चाहिए, ये सब क्वेश्चन बार बार बन रहे हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कैंपेन कब स्टार्ट हुआ था, 2015 में स्टार्ट हुआ था। नासा एस्टेब्लिश कब हुआ था ये पूछा गया है, नासा का फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछा जाता है, तो फर्स्ट अक्टूबर 1958 को एस्टेब्लिश हुआ था यूनाइटेड स्टेट्स में। फंडामेंटल राइट कितने, कौन से पार्ट में है, कितने फंडामेंटल राइट्स हैं देख के जाना है, और साथ में कितने कितने आर्टिकल कवर करते हैं देख के जाना है। ये आपको कौन से पार्ट में है, टोटल 25 पार्ट है आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन में। थर्ड पार्ट जो है ये कवर करता है fundamental rights. Total number of world heritage site of UNESCO अभी प्रेजेंटली अगर हम देखें तो एक हज़ार एक सौ one thousand one hundred twenty one जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो कल्चरल इतने हैं, नेचुरल इतना है, 39 मिक्स प्रॉपर्टी है। आगे चल के यहाँ पे पूछा जा सकता है कितना कल्चरल है, कितना नेचुरल है, कितना जो है मिक्स्ड प्रॉपर्टी है, ये सब बन सकते हैं question. Youngest person to get Nobel prize, तो यहाँ पे मलाला यूसुफजई जो है इन्हें दिया गया था, इन्हें she was from Pakistan और 17 साल की उम्र में इन्हें दिया गया था। Total permanent member of United Nation Security Council, ये क्वेश्चन काफ़ी बार जो है रिपीट हुआ है। टोटल जो है परमानेंट मेंबर कितने हैं, नॉन परमानेंट मेंबर कितने हैं, और इंडिया कितना बार जो है as a non permanent member choose किया गया है बिफोर 2019, ये सब सवाल बने हैं। तो इनको यूनाइटेड नेशंस का ये सब बिल्कुल देख के जाना है। तो सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल 5 परमानेंट मेंबर हैं, यूके, यूएसए, उसके बाद फ्रांस हो गया, चाइना हो गया, तो ये सब मिला के जो है टोटल यहाँ पे 5 जो है मेंबर है। एक रसिया छूट गया था, रसिया मिलाकर यहाँ पे 5 मेंबर है। और यहाँ पे नॉन परमानेंट मेंबर अगर देखें तो 10 हैं, और 10 को जो है असेंबली से इलेक्ट किया जाता है हर साल। जैसे इंडिया को 8 टर्म के लिए चूज किया गया है फॉर 2021-22 के लिए चूज किया गया, 2 साल के लिए जो है नॉन परमानेंट मेंबर चूज किया जाता है और उनके सिक्योरिटी काउंसिल के असेंबली से ही जो है इन्हें चूज किया जाता है। Writer of Indian novel Tamas के राइटर कौन है, तो ये पुराने बुक के बारे में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट लेकिन नोवेल है, तो ये जो है भीष्म साहनी के द्वारा जो है ये लिखा गया है। Simon Commission came to India, देखिए साइमन कमीशन कब इंडिया आया था तो 1928 में आया था। पहले जो क्वेश्चन बन रहे हैं ना शिफ्ट में वो बेसिकली हिंट ही है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आगे चल के बनने वाले हैं। Total member of W H O पूछा गया है, 194 जो है मेंबर स्टेट्स यहाँ पे हैं।
Bile juice is secreted from, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है, तो लीवर जो है यहाँ पे यहाँ से सिक्रेट होता है। इसके बारे में तो हमने डिस्कस कर लिया था। रिवोल्ट ऑफ 1857 पूछा गया है, was ruthlessly suppressed by Sir Colin Campbell जो है इनके द्वारा जो है ये सप्रेस कर दिया गया था। फुल फॉर्म ऑफ यूआरएल पूछा गया है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर जो है इसका फुल फॉर्म है। लॉन्गेस्ट रोड टनल देखिए फिर रिपीट हुआ है, अटल टनल जो है it is the longest road tunnel. उसके बाद सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में यहाँ पे पूछा गया था, तो लॉन्च किया गया है 2015 में लॉन्च किया गया था और ये जो है ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कैंपेन के अंतर्गत जो है इसे लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे जो इंडियन गवर्नमेंट के फ्लैगशिप प्रोग्राम्स हैं इनसे भी पूछा जा रहा है, तो उसके ऊपर भी वीडियो है 2014 से लेकर 2020, हालांकि कुछ कुछ और भी पुराने पूछ लिए गए हैं। सुकन्या समृद्धि योजना जो है ये लॉन्च किया गया था 2015 में। Code name of Pokhran test 1998, तो ऑपरेशन शक्ति जो है इसका कोड नेम है। और 1974 में जो हुआ था स्माइलिंग बुद्धा उसका कोड नेम था। इलेवेंथ में 1998 को जो है ये हुआ था। नेशनल टेक्नोलॉजिकल डे भी इलेवेंथ मई को मनाया जाता है, वही पोखरण टेस्ट को याद करते हुए जो है नेशनल टेक्नोलॉजी डे भी इस दिन को रखा गया है। सरदार सरोवर डैम के बारे में पूछा गया था, कौन से रिवर में है, नर्मदा नदी के ऊपर में है, कहाँ कौन से स्टेट में है, तो रिवर डैम ये सब बिल्कुल तो देखना ही है आपको, यहाँ से तो कॉमन है, Static Gk का जो है ये पार्ट है, तो यहाँ गुजरात से जो है गुजरात में ये है। गांधी सागर डैम के बारे में पूछा गया था, चंबल नदी के ऊपर में है, मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है। आरटीआई कब लॉन्च हुआ था ये पूछा गया, तो देखिए थोड़ा सा पुराना है लेकिन पूछा गया 2005 में जो है इसे लॉन्च किया गया था, 12 अक्टूबर 2005 में लॉन्च किया गया था। Capital of Indonesia repeated question है, जकार्ता जो है इसका कैपिटल है। लेंथ ऑफ अटल टनल पूछा गया है, तो 9 किलोमीटर जो है इसका 9.02 इसका एक्यूरेट आंसर है, अप्रॉक्स 9 किलोमीटर भी आप आंसर दे सकते हैं अगर ऑप्शन में हो तो, या फिर पूरा जो है यही ऑप्शन में आपको मिलेगा। Reserve Bank of India act कब पास हुआ था, 1934 में ये जो है ये हुआ था। आगे चल के Reserve Bank of India, Imperial Bank of India, State Bank of India सवाल बने हैं, तो ये बेसिकली हिंट ही है। ये जो पूरा फेज वन है ना, फेज टू के लिए पूरा हिंट है, पूरा ब्लूप्रिंट है कि आपको क्या पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे नहीं करना है। Bauxite ore is majorly found in India, तो कहाँ पे मेजरली पाया जाता है, तो बॉक्साइट का 51% अगर हम देखें तो ये उड़ीसा में पाया जाता है, 51%। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर पूछा गया तो ये न्यू दिल्ली में प्रेजेंट है। NITI Aayog women's transforming India award जो है कब से दिया जा रहा है, तो ये 2018 से दिया जा रहा है। NITI Aayog women transforming India award जो है 2018 से दिया जा रहा है। First amendment of constitution of India कब हुआ था, तो ये 1951 में जो है पहला अमेंडमेंट हुआ था। बाकी सारे इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट देख के जाना, 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट बिल्कुल देख के जाना, और साथ में 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स क्वेश्चन जरूर यहाँ से आपको देखने जरूर मिलेगा। Total number of nuclear reactor in India पूछा गया है, तो अभी जो टोटल नंबर है 22 न्यूक्लियर रिएक्टर प्रेजेंट है। Minimum support price is decided by, तो ये पूछा गया है मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी जो है किनके द्वारा डिसाइड किया जाता है, commission for agriculture cost and price इनके द्वारा डिसाइड किया जाता है। फिर फाइनल जो है डिसीजन लिया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लिया जाता है। तो यहाँ पे डिसाइड कौन करती है, तो ये ऑर्गेनाइजेशन जो है commission for agriculture cost and price ये डिसाइड करती है। फुल फॉर्म ऑफ आईएसपी पूछा गया था, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स का फुल फॉर्म है। First presidency of British East India Company, तो पहले जो है ब्रिटिश प्रेसिडेंसी कहाँ कहाँ था, कोलकाता था, मुंबई था, मद्रास था, जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। तो सूरत जो था ये पहला प्रेसिडेंसी था, क्योंकि पहले ये यहीं पहुंचे थे जो ब्रिटिशर्स थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ये सबसे पहले गुजरात ही पहुंचे थे, गुजरात के पोर्ट में पहुंचे थे, तो यहाँ से फिर जाके ये आगे स्प्रेड हुए थे। फादर ऑफ व्हाइट रिवोल्यूशन यहाँ पे पूछा गया है, तो जो है फादर ऑफ, इनको मिल्क मैन भी कहा जाता है, ये भी क्वेश्चन आगे चल के बना है। तो यहाँ पे वर्गीस कुरियन जो है इन्हें कहा जाता है father of white revolution. Article 21 किससे रिलेटेड है ये पूछा गया था, protection of life and personal liberty इससे रिलेटेड है। यूनिसेफ हेडक्वार्टर देखिए फिर रिपीटेड क्वेश्चन है, न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में इसका हेडक्वार्टर है। G sat thirty one is which type of satellite, तो ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। वैसे आगे चल के और एक वीडियो हम लाने वाले हैं सैटेलाइट एंड their types, जो भी इसरो के इंपॉर्टेंट सैटेलाइट्स एंड their types, जल्दी ये वीडियो आपको भी मिल जाएगा, within one and two days मिल जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन डिजाइन किया जा रहा है तो इस पर वीडियो एक नहीं है, बना देंगे। First high court in India जो है ये कहाँ पे था, तो पहला हाई कोर्ट जो है कलकत्ता हाई कोर्ट जो है ये सबसे पुराना हाई कोर्ट है and it is the first high court of India. Oldest भी आगे चल के पूछा जा सकता है, तो कलकत्ता हाई कोर्ट जो है it is the oldest. Reserve Bank of India was founded in, तो ये देखिए first April 1935 act pass हुआ था 1934 में, फर्स्ट अप्रैल 1935 में Reserve Bank of India was founded. उसके बाद बना था Pandita Ramabai Saraswati is scholar of which language पूछा गया था, तो इंपॉर्टेंट जो पर्सनैलिटीज हैं उनसे सवाल बन रहा है, तो she is the scholar of Sanskrit, यहाँ पे she was the scholar of Sanskrit language. Other name of Newton first law of motion, तो लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी जाना जाता है। Sushil Kumar is related to which game, wrestling से ये जो है रिलेटेड है। Important sports personality and the sports, कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है ये पूछा गया है। इंडिया आफ्टर गांधी जो है इसके बुक का ऑथर कौन है, रामाचंद्र गुहा जो है इसके ऑथर है। क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया 2020, लेकिन यहाँ पे कैटेगरी डाल दिया गया है, पॉपुलेशन लेस देन वन मिलियन है, मोर देन वन मिलियन में तो आपको पता ही है इंदौर है, तो यहाँ पे कैटेगरी डाल दिया गया है, तो पॉपुलेशन लेस देन वन मिलियन यहाँ पे, तो ये है अंबिकापुर, अंबिकापुर छत्तीसगढ़ में प्रेजेंट है। It is the cleanest city of India 2020 under under the category population less than one million. तो सारे कैटेगरीज बिल्कुल देख के जाना, जब भी ये रिलीज होता है ना इंडेक्स तो देख के जाना है। तो अभी जो है वन मिलियन से ज़्यादा देखे तो इंदौर है, लेकिन वन मिलियन के अंदर देखे तो अंबिकापुर छत्तीसगढ़ ये है। Vijay Bank and Dena Bank merge into bank से कुछ क्वेश्चन बने थे इस बार। बैंक ऑफ बड़ौदा में जो है ये दोनों बैंक को मर्जर किया गया था। Eight secretary general of United Nation, तो बैन की मून जो थे he was the eight secretary general of United Nation. Who was the king of Burdwan during permanent settlement, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन जरूर हो सकता है, डिटेल में एनसीईआरटी पढ़ा है तभी जवाब दे सकते हैं। बहादुर तेज चंद राय जो है he was the king of Burdwan during permanent settlement. ये जो है एनसीईआरटी पढ़ने के बाद ही इसका आंसर हमें मिला, और गूगल सर्च आप करेंगे तो इसका आंसर जो है आपको नहीं मिलेगा, ज़्यादातर कुछ और जो है शो होता है यहाँ पे। Role of Michael Hussey in CSK, Chennai Super King के बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे ये बैटिंग कोच है। Who attended second round table conference, तो महात्मा गांधी जो है इन्होंने अटेंड किया था। फर्स्ट राउंड कॉन्फ्रेंस में कोई भी मेजर जो है यहाँ पे इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेशन नहीं था। सेकंड राउंड कॉन्फ्रेंस में अगर हम देखें तो आईएनसी के लीडर और महात्मा गांधी के द्वारा पार्टिसिपेशन था। तमिल न्यू ईयर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये फोर्टीन अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। सीएसएस का फुल फॉर्म पूछा गया था, यूज़ किया जाता है बेसिकली वेबसाइट डिजाइनिंग में, एचटीएमएल सीएसएस यूज़ किया जाता है, उसके अलावा जावा स्क्रिप्ट और पाइथन भी यूज़ किया जाता है। तो सीएसएस के बारे में पूछा गया था, कैस्केडिंग स्टाइल शीट जो है इसका फुल फॉर्म है।
Brihadeeswara temple was constructed by, ये पूछा गया तो राजा राजा चोला के द्वारा, वन के द्वारा जो है कंस्ट्रक्टेड है। कहाँ पे प्रेजेंट है आगे चल के पूछा जा सकता है, तो ये तंजावुर में प्रेजेंट है, तमिलनाडु में प्रेजेंट है। Oldest dam in India Kallanai dam Chola dynasty के दौरान बनाया गया था, आज भी प्रेजेंट है और काम में आज भी लिया जाता है इसे। तो ये जो है ओल्डेस्ट डैम ऑफ इंडिया है। फुल फॉर्म ऑफ लिफो पूछा गया है, कंप्यूटर से रिलेटेड है, last in first out. FIFO आगे चल के पूछा जा सकता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट उसका फुल फॉर्म होगा। Shades of saffron from Vajpayee to Modi author कौन है, तो सबा सबा नकवी जो है, she was the author of this book, तो इसके बारे में जो है ये पूछा गया है। Who led Khilafat movement, Maulana Mohammad Ali and Maulana Shaukat Ali, इनके द्वारा लेड किया गया था, दो अली ब्रदर्स के द्वारा जो है ये लेड किया गया था। क्वेश्चन एक ऐसा बना था, बिहार से सेपरेट होकर झारखंड बना और मध्य प्रदेश से सेपरेट होकर जो है छत्तीसगढ़ बना था साल 2000 में। ला लीगा के ब्रांड एम्बेसडर जो है पूछा गया था 2020 जो है रोहित शर्मा को बनाया गया था। 90 साल के इतिहास में ला लीगा जो है फुटबॉल टूर्नामेंट है, पहली बार नॉन फुटबॉलर को यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, रोहित शर्मा को बनाया गया था। आगे चल के ला लीगा का विनर पूछा जा सकता है 2020 का, तो रियल मैड्रिड क्लब जो है इन्होंने जो है जीता था। Which acid protect stomach? Hydrochloric acid basically protect stomach from pathogens. National statistics day कब सेलिब्रेट किया जाता है, यहाँ पे कोई एक क्वेश्चन बना था, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे या नेशनल पूछा गया था, तो वो नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे 29 जून को, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे 20 जून को जो है सेलिब्रेट किया जाता है। धोला सदिया ब्रिज देखिए रिपीट हुआ है, is named after Bhupen Hazarika, he was the great musician from Assam. और सवाल इससे बहुत सारे भी बने हैं एंड वो कुछ भी आसामीज फिल्म भी कुछ जो है इनके द्वारा डायरेक्ट किया गया है। सी ए ए का फुल फॉर्म पूछा गया है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट इसका फुल फॉर्म है। नोबेल प्राइज पीस में जो है 2020 में किन्हें दिया गया है, तो किन्हें दिया गया है, तो यहाँ पे इंडिविजुअल को तो नहीं लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है। महाराष्ट्र के गवर्नर के बारे में पूछा गया था, Bhagat Singh Koshyari is the governor of Maharashtra. Rourkela steel plant जो है इट वॉज फाउंडेड कौन से स्टेट में है, आगे चल के भी क्वेश्चन यहाँ से बना है, तो उड़ीसा में प्रेजेंट है। 1955 में ये जो है इट वाज फाउंडेड, और किनके कोलैबोरेशन से बना था, ये बना था जर्मन कोलैबोरेशन से। इसी तरह और भी क्वेश्चन बने हैं, भिलाई स्टील प्लांट जो है ये कौन से स्टेट में है, छत्तीसगढ़ में है, किनके कोलैबोरेशन से बना था, तो यूएसएसआर सोवियत यूनियन के कोलैबोरेशन से बना था। दुर्गापुर स्टील प्लांट वेस्ट बंगाल में है, किनके कोलैबोरेशन से बना था, तो ब्रिटेन के कोलैबोरेशन से बना था। ये सब सवाल बने हैं, स्टील प्लांट से सवाल बने हैं, खास करके स्टील प्लांट से इसलिए सवाल बने हैं क्योंकि फाइव ईयर प्लान अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता चल ही रहा है कि क्यों सवाल बने हैं। फाइव ईयर प्लान से भी काफी सारे सवाल बने, इकोनॉमिक्स में फाइव ईयर प्लान जरूर पढ़ के जाना। Uranium largest reserve is discovered in which Indian state, ये पूछा गया है। थोड़ा सा पुराना करंट अफेयर है लेकिन ये पूछा गया है, तो ये जो है आंध्र प्रदेश में डिस्कवर किया गया था। तो इंडिया में सबसे जो है बड़ा, वर्ल्ड में भी कहा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा यूरेनियम बड़ा रिजर्व जो है पाया गया है आंध्र प्रदेश में। सीएम ऑफ गोवा पूछा गया था, Pramod Sawant is the C of sorry CM of Goa, chief minister of Goa. Director general of border security force पूछा गया था, Rakesh Asthana is currently the director general of border security force. International dance day के बारे में पूछा गया था, 29 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। इंटरनेशनल डेज के बारे में पूछा जा रहा है, उनके थीम्स के बारे में पूछा जा रहा है, तो प्रेजेंट है। करंट अफेयर 2020 के प्लेलिस्ट में सारे प्रेजेंट है। करंट अफेयर 2020 की 2019 का भी प्लेलिस्ट आप हमारा देख सकते हैं, सब प्रेजेंट है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाला है।
Governor General Lord Dalhousie describe which kingdom as a cherry that will drop into our mouth one day. तो कौन से किंगडम को इन्होंने डिस्क्राइब किया था? किंगडम ऑफ अवध को डिस्क्राइब किया था। और हुआ क्या था, पाँच साल बाद यही हुआ था कि किंगडम ऑफ अवध जो था ये जो है ब्रिटिशर्स के अधीन में ये आ गया था, ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन में आ गया था। तो ये पूछा गया था ये cherry that will drop into our mouth one day, तो ये जो है किंगडम ऑफ अवध को इन्होंने डिस्क्राइब किया था लॉर्ड डलहौसी ने। 1857 रिवोल्ट के बारे में पूछा गया था कहाँ से स्टार्ट हुआ था, तो ये मेरठ से स्टार्ट हुआ था। स्प्रेड कहाँ कहाँ हुआ था आपको पता है, लखनऊ, दिल्ली, आगरा, इस सब जगह में जो है स्प्रेड ये हुआ था, बहुत जोर शोर से जो है स्प्रेड हुआ था। फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस भी इसे कहा जाता है। Water is absorb by root of plant through, तो ये जो है वेलामेन इसका सही जवाब है। Coromandel coast is in which state यहाँ पे पूछा गया, तो कौन से दो साउथ इंडियन स्टेट में है, बेसिकली ये क्वेश्चन बना था। तमिलनाडु एंड आंध्र प्रदेश में कोरोमंडल कोस्ट जो है ये है। तो ये जो है ये सवाल बना था, कोरोमंडल कोस्ट जो है कौन सा कवर करता है। उसके बाद आप ये कोंकण रेलवे का भी थोड़ा देख के जाना, इधर का भी पूछा जाता है। Who was the president of constituent assembly, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे, he was the president of constituent assembly. जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना था, आपको पता होगा, तो इसके प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है इसके प्रेसिडेंट थे। मजुली रिवर आइलैंड रिपीट हुआ है क्वेश्चन, ये भी कहाँ पे है, कौन से नदी के ऊपर में है, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में है, आसाम में प्रेजेंट है। फुल फॉर्म ऑफ पीडीएफ पूछा गया था, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट जो है इसका फुल फॉर्म है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में पूछा गया था, हेडक्वार्टर कहाँ है एशियन डेवलपमेंट बैंक का, तो ये जो है मंदलुयोंग फिलीपींस में है। थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में यहाँ पे दिक्कत हो रहा है, तो ये बिल्कुल याद रखना, फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर प्रेजेंट है। कैपिटल ऑफ मेघालय पूछा गया था, तो कैपिटल ऑफ मेघालय जो है ये शिलोंग है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट का कैपिटल ज़्यादातर पूछा जाता है रेलवे के एग्जाम में। How many Himalayan range have been opened for tourist before March 2019, तो टफ क्वेश्चन था ये सारे जो अभी दो जो देखेंगे अभी एट सेवेंथ और एट्थ थोड़ा टफ था क्वेश्चन, आपको देख के ही पता चल जाएगा यहाँ पे। तो टोटल 137 जो है यहाँ पे हिमालयन रेंज अलग अलग स्टेट्स में, जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, ये सब में जो है ओपन किया गया था फॉर टूरिस्ट अप टू 2019 यहाँ पे पूछा गया है। नेशनल पंचायती राज डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, 24 अप्रैल को यह सेलिब्रेट किया जाता है। How many times India has been selected for UN non permanent member before March 2019, तो ये सेवन टाइम हुआ है, एट टर्म इस बार मिला है, 2021 2022 का भी टर्म इस बार जो है मिला है। Which country will host 2023 Asian football championship, तो चाइना जो है इसे होस्ट करने वाला है। Origin of species scientific literature by, तो ये चार्ल्स डार्विन के द्वारा जो है लिखा गया है। After World War two which UN organisation was founded for food and health improvement for children and mother, तो यूनिसेफ जो है ये बना था, शायद वर्ल्ड वार टू के बाद 1946 में यूनिसेफ बना था। तो ये सब पूछा जा सकता है, खास करके यूएन ऑर्गेनाइजेशन से पूछा जा सकता है, जिसने अच्छा से पढ़ा है वो बिल्कुल जवाब इस सब का दे सकता है। Mixed economy introduce in which five year plan, five year plan, second five year plan में जो है ये इंट्रोड्यूस किया गया था। और एक क्वेश्चन बनता है पीसी महालनोबिस जो है ये मॉडल पे कौन सा फाइव ईयर प्लान बना था, आगे उसको डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन है।
Which country won highest medal in 2018 Asian Games, तो चाइना जो है यहाँ पे हाईएस्ट मेडल जीता था। इंडिया कितना मेडल जीता था 2018 के एशियन गेम्स में, देख के जाना, कहाँ पे हुआ था देख के जाना। 2018 का कॉमनवेल्थ गेम कहाँ पे हुआ था, इंडिया कितना मेडल जीता था देख के जाना। आगे चल के यही है ब्लूप्रिंट कि इसी से ही सवाल बनने वाला है। Phase two, phase three, phase four जो भी है ये बेसिक है, यहीं से जो है बहुत सारे सवाल आपको देखने मिलेंगे। तो लास्ट तक वीडियो को देखें और शेयर भी साथ में करते रहें। उसके बाद एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में पूछा गया है, two eight seventeen atomic number chlorine का जो है यह है 17, तो यहाँ पे ऑब्वियसली बहुत आसान सा क्वेश्चन ये पूछा गया था फ्रॉम केमिस्ट्री। तो 287 जो है ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है from of chlorine. Negative charge of ion is known as ion, positive charge जो है इसे कैटायन कहा जाता है। आगे चल के क्वेश्चन बन सकता है। एलोटॉप ऑफ कार्बन पूछा गया था, तो यहाँ पे जितने भी एलोटॉप्स हैं सबको हमने मेंशन कर दिया है, कोई एक ऑप्शन सही होगा इसमें से। Diamond, graphite, fullerenes and graphene. Graphene जो है ये न्यूली डिस्कवर्ड है and it is the hardest material present in earth. Which country top in human development index पूछा गया, तो नॉर्वे जो है ये कंट्री जो टॉप में था। First Muslim president of Indian National Congress, तो ये थे बदरुद्दीन तैयबजी जो थे, he was the first Muslim president. तो आईएनसी के इंपॉर्टेंट सेशन देखना बहुत जरूरी है, उसका जो है हम लिंक भी डिस्क्रिप्शन देने की जरूर कोशिश करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन बार बार बन रहा है। आईएनसी से काफ़ी सारे सवाल बने, एक एक दिन में दो भी सवाल ऐसे भी बने हैं। तो फर्स्ट फॉरेन जो है, फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन बना था, फर्स्ट जो है वुमेन कौन बनी थी, फर्स्ट इंडियन वुमेन कौन बनी थी, फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन बना था, ये सब सवाल इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमने ये डिस्कस तो कर लिया, आगे बढ़ते हैं। India first nuclear test conducted in, तो ये पोखरण में हुआ था, वही 1974 वाला जो है जिसका नाम रखा गया था, कोड नेम रखा गया था स्माइलिंग बुद्धा, ये पोखरण में हुआ था। हु फाउंडेड गदर पार्टी यहाँ पे पूछा गया है, तो सोहन सिंह भकना के द्वारा जो है ये एस्टेब्लिश किया गया था। कौन से साल एस्टेब्लिश किया गया था ये सब बिल्कुल देख के जाना है आपको। How many point Gandhi has raised in his letter to Irwin, तो देखिए कितने पॉइंट रेज किया गया, थोड़ा इन डेप्थ क्वेश्चन, तो दो पॉइंट यहाँ पे रेज किया गया था, the reduction of land revenue और साथ में एबोलिशन ऑफ सॉल्ट टैक्स ये रेज किया गया था। Gandhi ji decided to call off civil disobedience movement, तो ये क्यों हुआ था, तो ऑप्शन तो नहीं पता, लेकिन जो रीजंस थे उनको यहाँ पे मेंशन किया गया है। Violent clashes to due to arrest of Congress leader by government, तो उस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा कुछ कांग्रेस लीडर्स जो थे उनको अरेस्ट कर लिया गया था, तो यहाँ पे बहुत वायलेंस हुआ था और साथ में government brutally attacked and arrested peaceful satyagrahis, तो इस वजह से जो है बाद में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है, वायलेंस होता है, बाद में जो है शायद चौरा चौरी इंसिडेंट्स भी होता है, तो ये सब के वजह से जो है काफ़ी सारे जो है यहाँ पे ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। आपने अगर अच्छे से पढ़ा है कि क्यों कॉल ऑफ कर दिया गया है तो बिल्कुल सही जवाब दे सकते हैं इसका। On which product patent of by USA India has raised strong objection, तो बासमती राइस, ये तो बहुत पुराना जो है, बहुत पुराना आपको भी पता है कि ये जो है मैटर है। तो बासमती राइस का जो है इस पेटेंट को लेके जो है इंडिया जो है कंसर्न यहाँ पे रेज किया था, ऑब्जेक्शन यहाँ पे रेज किया था। How many articles are there originally in constitution of India, तो ओरिजिनली पूछा जा रहा है, अभी तो 400 से भी ज़्यादा है, कितना है बिल्कुल देख के जाना है आपको, एक्यूरेट अभी डेटा हमें याद नहीं आ रहा, लेकिन 400 कुछ याद है, ऐसे कुछ है।
तो जब ओरिजिनली बना था तो 395 आर्टिकल थे, 22 पार्ट था, आज 25 पार्ट है और 8 स्केड्यूल थे। लेकिन अभी अगर जो अगर आप देखें तो यहाँ पे जो है 12 स्केड्यूल से 5 रीड्स है, ये सब बिल्कुल देख के जाना, कितना जो है यहाँ पे अपेंडिक्स है ये सारे देख के जाना है आपको, कितना अभी करंटली का देख के जाना और पुराना वाला भी देख के जाना, अपडेटेड रहना, क्योंकि देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है इस तरह तो रिपीट भी हो रहा है, आपको पता है, आपने अभी तक देखा है वीडियो तो आपको पता चल रहा है कि किस तरह डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Attorney general of India currently कौन है, तो Shri K K Venugopal was the is the sorry is the attorney general of India. National rural health mission जिसका शॉर्ट फॉर्म है N N R H M was launched on, तो ये जो है ट्वेल्थ अप्रैल 2005 को जो है लॉन्च किया गया था। थोड़ा सा पुराना है लेकिन पूछा गया है, गवर्नमेंट जो है ये फ्लैगशिप प्रोग्राम है। First inscription of Ashoka was written in which language पूछा गया, तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में जो है ये लिखा गया है। फादर ऑफ ज्योग्राफी जो है किन्हें कहा जाता है, फादर ऑफ डिफरेंट फील्ड्स पूछा जा रहा है बार बार, तो इरेस्टोस्थेन जो है इन्हें कहा जाता है father of geography. Bharatmala Pariyojana is related to road and highway construction से ये रिलेटेड है, ये भी अगेन जो है गवर्नमेंट जो है प्रोग्राम है, गवर्नमेंट फ्लैगशिप प्रोग्राम है। एक क्वेश्चन ऐसा बना था P is equal to M V, ये क्वेश्चन बना था वेयर एम इज मास, ऐसा कुछ पूछा गया था, तो भी क्या है एम क्या है, ये क्वेश्चन जो है यहाँ से फिजिक्स से क्वेश्चन बना था। यहाँ पे ऐसा यूनिट, ये linear momentum equals to M V होता है, आपको पता है, तो यहाँ पे ऐसा यूनिट पूछा गया था, तो ऐसा यूनिट शायद पूछा गया था, कोई एक क्वेश्चन जरूर बना था, क्वेश्चन अच्छा से यहाँ पे याद नहीं है इसलिए मेंशन कर दिया है कि ऐसा एक क्वेश्चन बना था ताकि एक आइडिया तो आपको हो कि किस तरह क्वेश्चन बना था। तो केजी मीटर पर सेकंड जो है इसका ऐसा यूनिट है। Total member of OPEC 13 member है, तो करेंटली जो है 13 मेंबर है ओपेक का। ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है। पूछा गया ओपेक से काफी सारे सवाल बने हैं आगे चल के। एशियन गेम्स जो है 18 गोल्ड मेडल खास करके इस कैटेगरी में पूछ लिया गया है। अगर हम देखें तो यहाँ पे वुमेन्स को मिला है। अगर हम 25 मीटर एयर पिस्टल में देखें तो रानी सरनोबत को जो है ये मिला था। Rank of India in global innovation index पूछा गया है, तो rank of India in global innovation index अगर देखें तो 48 जो है ये करंट रैंक है। प्रेसिडेंट ऑफ नेपाल पूछा गया 2018 में कौन थी, अभी भी प्रेजेंटली ये है Bidya Devi Bhandari is the president of Nepal. 2018 का पूछा गया है यहाँ पे, 2018 में किन्हें इलेक्ट किया गया है। इंटरिम यूनियन बजट जो प्रेजेंट किया गया था 2019 में किनके द्वारा किया गया था, तो पीयूष गोयल जी के द्वारा ये किया गया था। फर्स्ट चेयरमैन ऑफ राज्यसभा पूछा गया, बिल्कुल बहुत आसान सा सवाल है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो है सी he was the first chairman of Rajya Sabha. ठीक है, तो ये पूछा गया था फर्स्ट चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, तो doctor Sarvepalli Radhakrishnan was the first chairman of Rajya Sabha. Second highest constitutional office in India after president पूछा गया, कंफ्यूज मत होना यहाँ पे और थोड़ा हड़बड़ी मत करना, ये, ये हमारे तरफ से सजेशन है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन में गलती करके आया है। गवर्नर जो है इसका आंसर दे के आए हैं, कई जो स्टूडेंट ने, कई प्राइम मिनिस्टर जवाब दे के आए हैं। Second highest constitutional office in India after president is vice president. हड़बड़ी मत करना, पेशेंस के साथ प्लीज क्वेश्चंस को पढ़ना, तब अच्छे से आप परफॉर्म करेंगे। अगर हड़बड़ी करेंगे कि जल्दी कर लेते हैं फिर रीजनिंग और मैथ के लिए आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को जल्दी कर लेते हैं, तो ऐसा मत करना, थोड़ा सा पेशेंस जरूर रखना कि हाँ और दे सकते हैं, 5 सेकंड तो एटलीस्ट दे सकते हैं, तो ये जरूर रखना अपने पास।
वर्ल्ड वाइड वेब जो है इसके फाउंडर कौन थे? टिम बर्नर्स ली जो थे इसके फाउंडर थे। वर्ल्ड वाइड वेब से आगे चल के भी क्वेश्चन फिर देखने मिला है, उससे भी डिस्कस करेंगे। Anshula Kant was MD of which Indian bank? तो अंशुला कांत जो है ये ऐसा क्वेश्चन बना था, currently he is the MD and CFO of World Bank, लेकिन वो इससे पहले जो थे ये कौन से इंडियन बैंक के जो है ये एमडी थे, तो ये एसबीआई के जो है मैनेजिंग डायरेक्टर थे। And he sorry she is currently and currently she is MD and CFO, chief financial officer of World Bank. S Kiran Kumar, he was the former chairperson of Indian Space Organisation. तो इनको जो है कौन सा अवार्ड दिया गया है? फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है Chevalier of Order of Legion of Honour जो है इनको दिया गया है, तो इसके बारे में भी पूछा गया था। ट्वेल्थ डब्ल्यूटीओ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो है कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाएगा ये पूछा गया है, ऑर्गेनाइज हुआ है शायद ये पूछा गया था, तो कजाकिस्तान में जो है ऑर्गेनाइज जो है ये किया गया था। अगर इलेवेंथ पूछा, यहाँ पे इलेवेंथ या ट्वेल्थ पूछा पता नहीं, लेकिन पूछा गया था जरूर ये क्वेश्चन। तो इलेवेंथ का अगर हम देखें तो ब्यूनो एरिस जो अर्जेंटीना में यहाँ ऑर्गेनाइज किया गया था, ट्वेल्थ वाला जो है ये कजाकिस्तान में ऑर्गेनाइज किया गया था। President of Confederation of Indian National Indian Industry जो है पूछा गया है, President of Confederation of Indian Industry for 2020-21 Uday Kotak जो है he is the currently president of Confederation of Indian Industry. Which Indian Constitution guarantee equal opportunity to all citizen in matter related to employment in public sector? तो आर्टिकल 16 जो है इसका गारंटी देता है, आर्टिकल 16 जो है ये डिस्क्राइब करता है। कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रेलिया बहुत सारे स्टूडेंट ने कहा था कि ये क्वेश्चन नहीं बना है, लेकिन कैपिटल जब पूछा जा रहा है हमने कवर अप कर दिया है, क्योंकि आगे आप देखें तो इंडोनेशिया कैपिटल बना है, तो कंट्री एंड कैपिटल तो पूछा ही जा रहा है, तो कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रेलिया जो है ये कैनबरा है, लेकिन काफी स्टूडेंट ने यहाँ पे क्लेम किया था कि ये क्वेश्चन शायद नहीं बना था। फोर्टीन फुल फॉर्म पूछा गया था, फार्मूला ट्रांसलेटर जो है इसका फुल फॉर्म है, आगे चल के शिफ्ट में रिपीट भी हुए हैं। Indian National Congress split into two groups, the extremist and the moderates. तो ये कौन से सेशन में हुआ था? सूरत, सूरत सेशन में हुआ था, यहाँ पे ये 1907 में ये हुआ था। सूरत स्प्लिट के नाम से भी इसे जाना जाता है। वर्ल्ड बैंक चेयरमैन प्रेजेंटली पूछा गया था, 2019 का पूछा गया था, David Malpass was the chairman in 2019, 2020 में भी करेंटली यही है। ग्लूकोज ब्रेकडाउन इनटू, तो ये कार्बन कंपाउंड में ब्रेकडाउन होता है, then it convert into energy. Glycolysis पहले होता है, तो इसका फेस देख लेना, ग्लूकोज कैसे ब्रेकडाउन होता है, तो ग्लाइकोलाइसिस होता है, उसके बाद कार्बन कंपाउंड में फॉर्म करता है, 2 टू 3 कार्बन कंपाउंड में फॉर्म करता है, फिर एनर्जी में ये कन्वर्ट होता है। Formula of gross national product, हाँ ये इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन बना है, जितने भी जीडीपी के रिलेटेड फार्मूलाज हैं देख के जाना, ठीक है। तो फार्मूला से पूछा जाता है, ग्रॉस नेशनल इनकम यहाँ पे पूछा गया, not gross national product. Gross national product सब देख के जाना, यहाँ पे ग्रॉस जीडीपी का भी देख के जाना, ग्रॉस नेशनल इनकम का भी देख के जाना, सब देख के जाना। जीएनआई जो है इसका फार्मूला है GDP plus money flowing from foreign country minus money flowing to foreign country, ये बेसिकली इसका फार्मूला है। What is plotter in computer पूछा गया था, वेक्टर ग्राफिक ड्राइंग जो है ये कंप्यूटर में यूज किया जाता है, वेक्टर ग्राफिक डिजाइन के लिए यूज किया जाता है, ड्राइंग के लिए यूज किया जाता है प्लॉटर, तो प्लॉटर पूछा गया था। येलो वेस्ट मूवमेंट कहाँ पे हुआ था? फ्रांस में हुआ था। कुछ इकोनॉमिक प्रॉब्लम हुए थे इस कंट्री में, इस वजह से जो है येलो वेस्ट मूवमेंट यहाँ पे हुआ था। इकोनॉमिक क्राइसिस के वजह से जो है मूवमेंट हुआ था। अक्टूबर 2018 में होता था, तो 2018 के रिलेटेड ये करंट अफेयर था। तो कुछ क्वेश्चंस करंट अफेयर के 2018 से भी पूछे गए हैं। फादर ऑफ कंप्यूटर पूछा गया, फादर इन डिफरेंट फील्ड तो पूछा ही जा रहा है बार बार। चार्ल्स बेबेज जो है He is known as father of computer. Which state uses highest quantity of fertilizer, तो वेस्ट बंगाल जो है इसका सही जवाब है। Code name of Pokhran test 1974, दोनों ही कोड नेम पूछ लिया गया है, 1998 का भी पूछा गया, 1974 का भी पूछा गया है। स्माइलिंग बुद्धा जो है इसका कोड नेम है। Simon commission group appointed in, तो ये जो है साइमन कमीशन का ग्रुप जो है ये कब अपॉइंट किया गया था? नवंबर 1927 में अपॉइंट किया गया था। देखिए पोखरान से रिलेटेड क्वेश्चन, तो ये बार बार तो साइमन कमीशन कब आया था, देखिए यहाँ पे सबका आपको हिंट मिल ही जा रहा है। फादर पहले ही पूछा गया अलग अलग फील्ड में, तो यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन है कहीं भी, भी कोई भी आप अब अगर हम क्वेश्चन उठाएं तो आपको पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं से रिलेटेड क्वेश्चन बना रिपीट हुआ है। तो देखिए इस तरह ही होने वाला है फेज टू में, बिल्कुल ध्यान रखें, आपने अच्छे से पढ़ाई कर रखा है, कॉन्फिडेंट एकदम रहे, नर्वस होने कोई दर जो है यहाँ पे जरूरत नहीं है, पैनिक होने का जो है कोई जरूरत नहीं है। क्वेश्चंस देखें, जो भी मिस आउट हुआ है थोड़ा सा एक बार रिवीजन जरूर कर लें, पैनिक होने कोई जरूरत नहीं, आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। पॉलिटिकल गुरु ऑफ महात्मा गांधी पूछा गया है, गोपाल कृष्ण गोखले जो है he the he was the political guru of Mahatma Gandhi. 2020 UNESCO का ये अवार्ड के बारे में खास करके पूछा गया है, Guillermo Cano world press freedom prize जो है किन्हें दिया गया है? जेनिथ बिदियो लिमा को दिया गया था, फ्रॉम कोलंबिया इन्हें दिया गया था। तो ये थोड़ा सा टफ हो सकता है क्योंकि थोड़ा जो है ये करंट अफेयर अगर आप इन डिटेल पढ़ते हैं तब जो है कि इसका आंसर आप दे सकते हैं। फुल फॉर्म ऑफ कोबोल पूछा गया था, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का जो है फुल फॉर्म है। तो फुल फॉर्म तो पूछे ही जा रहे हैं, Computer Abbreviation से बिल्कुल देखे जाएं, वीडियो ऑलरेडी जो है इसका पर बनाया हुआ है। Litmus paper is extracted from, तो लीचन से जो है एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। लिटमस सोल्यूशन भी इसी तरह बनाया जाता है। अगर लिटमस सोल्यूशन के बारे में पूछा जाए तो लीचन से डाई बनाया जाता है, फिर लिटमस सोल्यूशन जो है उससे बनाया जाता है, तो वही लीचन से इसका सही जवाब होगा। Which Indian state produces highest wind energy, Tamil Nadu जो है ये प्रोड्यूस करता है हाईएस्ट विंड एनर्जी। आगे चल के सोलर एनर्जी के बारे में पूछा जा सकता है, शायद गुजरात है, पता नहीं, कंफर्म नहीं है, लेकिन आगे चल के सोलर एनर्जी के बारे में पूछा जा सकता है। ये hint always, this is a hint and this can be consider as blueprint. Non cooperation movement was launched on, तो कब लॉन्च किया गया था? फिफ्थ सितंबर 2020 को लॉन्च किया, 1920 को सॉरी यहाँ लॉन्च किया गया था। थोड़ा सा ज़्यादा जल्दी हम जाने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा सा स्लो यहाँ पे हो जाते हैं। नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट जो है कब लॉन्च किया गया था? फिफ्थ सितंबर 1920 को लॉन्च किया गया था बाय महात्मा गांधी। थोड़ा सा स्लो हो जाते हैं क्योंकि अगर जल्दी बहुत जल्दी भी कर रहे हैं तो थोड़ा गलत हो जा रहा है, ही सी <laughs> मतलब कंफ्यूजन हो रहा है, जेंडर भी चेंज हो जा रहा है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आराम से चलते हैं। Which movement started with non cooperation movement, तो यहाँ पे खिलाफत मूवमेंट जो है ये नाइनटीन नाइनटी को नाइनटीन नाइनटीन को ये स्टार्ट हुआ था और 1920 को जो है स्टार्ट हुआ था नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट जो है यहाँ पे स्टार्ट हुआ था। तो दोनों एक साथ फिर चले थे, तो Khilafat movement and non cooperation movement जो है ये साथ में चले थे, तो खिलाफत मूवमेंट इसका सही जवाब होगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो बना है ये बना था I S S F two thousand nineteen shooting ten metre air pistol man के विनर कौन थे, गोल्ड मेडल किन्हें मिला था, तो अभिषेक वर्मा को यहाँ पे मिला था। फुल फॉर्म ऑफ वेल पूछा गया, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड जो है इसका फुल फॉर्म है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, कई सारे स्टूडेंट कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, नहीं, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड इसका फुल फॉर्म है।
Which INS ship commissioned in Mumbai in 2019? INS Khanderi जो है ये जो है कमीशन किया गया था इन मुंबई 2019। Which cyclone affected Odisha? तो अम्फान इसका सही जवाब है, लेकिन ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। फनी भी जो है ये किया गया था साथ, क्योंकि यहाँ पे ईयर याद नहीं है, 2019 का अगर देखा जाए तो फनी था और 2000 फनी यहाँ पे था 2019 का, बिल्कुल याद रखना। और साथ में अम्फान देखे तो 2020 में वेस्ट बंगाल का भी ये जो है साइक्लोन इफेक्ट किया था। पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ ऑथर पूछा गया है, सबा नकवी जो है इसके ऑथर हैं। ताशकंद डिक्लेरेशन के बारे में पूछा गया, was peaceful was peace agreement between India and Pakistan signed by, तो यहाँ पे लीडर के बारे में पूछा गया। जितने भी इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स हैं नेबरिंग कंट्रीज के साथ, जिनके साथ ज़्यादा डिस्प्यूट्स हैं, वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। वीडियो बनाया है, कोई दिक्कत नहीं है, Static Gk playlist में जाए, रिसेंट वीडियो सब देखे, कोई दिक्कत नहीं, वीडियो का कोई दिक्कत नहीं हुआ, सब डिजाइन कर दिया गया है। जिस तरह क्वेश्चन पूछा गया उस तरह डिजाइन कर दिया गया है। तो ताशकंद डिक्लेरेशन हो गया, इंडस वाटर ट्रीटी हो गया, पंचशील एग्रीमेंट हो गया, लाहौर डिक्लेरेशन हो गया, इंदिरा मुजीब ट्रीटी हो गया, सारा जितना भी नेबरिंग कंट्रीज का जितना भी इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है सबको कवर अप कर दिया गया है एक वीडियो में। तो लाल बहादुर शास्त्री और मोहम्मद अयूब खान जो कि प्रेसिडेंट थे उस समय पाकिस्तान के, इनके द्वारा साइन किया गया है। फंक्शन ऑफ राइबोसोम्स पूछा गया है, जितने भी इंपॉर्टेंट हैं बिल्कुल देखना, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए यूज किया जाता है। Chipko inspired movement in Kannada district of Karnataka यहाँ पे पूछा गया, तो अपिको मूवमेंट जो है यहाँ पे हुआ था। एनवायरनमेंट भी एक जो है यहाँ पे सेक्शन है, वहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो अपिको मूवमेंट के बारे में आगे चल के बिल्कुल आप जा पढ़ के जा सकते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। जो चिपको मूवमेंट हुआ था इसी से ही इंस्पायर्ड एक मूवमेंट हुआ था, कन्नाडा डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका में हुआ था, इसका नाम था Appiko movement. World cup 2019 final played at, तो कहाँ पे खेला गया था? लॉर्ड्स के मैदान में ये खेला गया था। वही आईसीसी वर्ल्ड कप के बारे में पूछा जा रहा है जो कि 2019 में खेला गया था, तो ये लॉर्ड्स के मैदान में खेला गया था। General agreement on tariff and trade, जिसका शॉर्ट फॉर्म है GATT, इसको करंटली जो है किस नाम से जाना जाता है? तो ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। करंटली ये जो है अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है under world trade organisation. Which of the following is communication protocol? Communication protocol जितने हैं सारे पढ़ के बिल्कुल जाना, सवाल काफी बार जो है यहाँ से बने हैं। हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो है ये कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है। Nobel prize, Nobel peace prize पूछा गया 2019 में किसे दिया गया है? अबी अहमद अली को दिया गया था। He was from Ethiopia and currently he is the PM of Ethiopia, तो उस समय भी ये पीएम थे, इनको दिया गया था। इंटरनेशनल गांधी पीस प्राइज के बारे में पूछा गया, पूछा गया था, योशी सासाकावा जो है इनको दिया गया था international Gandhi peace prize. Wild life protection act के बारे में पूछा गया था 1917 जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, इसमें कितने स्केड्यूल्स हैं? तो टोटल 6 स्केड्यूल्स हैं, इसके बारे में पूछा गया था। जो भी इंपॉर्टेंट इसी तरह वाटर एक्ट हो गया, एनवायरनमेंट एक्ट हो गया, सारा बिल्कुल देख के जाना, साथ में डेट भी देख के जाना, यहाँ पे जो साल है ये देख के जाना, यहाँ से बन सकता है। टोटल 6 जो है एनवायरमेंटल एक्ट्स है, इनके बारे में जरूर पढ़ के जाना। How many groups in periodic table ये पूछा गया, तो टोटल 18 यहाँ पे ग्रुप्स हैं। तो कितने ग्रुप्स हैं ये बिल्कुल आप जान सकते हैं। ये सब बहुत बेसिक सा सवाल है जो है पूछा गया है, ये सब तो कब का आपने जो है पढ़ के बिल्कुल रेडी रखा होगा। टच मी नॉट प्लांट जो है इसका बोटानिकल नेम पूछा गया, साइंटिफिक नेम इसका मतलब है बोटानिकल नेम, तो मिमोसा पुडिका जो है इसका बोटानिकल नेम है। कवरेज अंडर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, तो इसी तरह का एक सवाल बना था, एक्यूरेटली ये सवाल नहीं बना था, तो ये भी जो सवाल इसका सही जवाब हम आपको दे देते हैं, 30% ऑफ ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया जो है इसका सही जवाब है, इतना कवरेज जो है दिया जाएगा। Former president Pranab Mukherjee has been conferred with, तो he was given Bharat Ratna, ये जो है इन्हें दिया गया था, 2019 का बात है शायद।
भारत रत्न इन्हें दिया गया था, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है इंडिया का। डांडी मार्च वाज फ्रॉम, तो डांडी मार्च कहाँ से कहाँ तक हुआ था? साबरमती आश्रम से स्टार्ट होकर Dandi coastal city near Surat जो है ये हुआ था। United Nation is an international organisation founded in 1945 after, तो ये सेकंड वर्ल्ड वार के बाद में ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन बनाया गया था, इससे पहले वर्ल्ड वार वन के बाद जो है क्या बना था, ये जो है क्वेश्चन भी बना था। तो लीग ऑफ नेशन जो है बना था, कितने मेंबर हैं बिल्कुल एक बार देख लेना। यूनाइटेड नेशंस में तो आपको पता होगा, लेकिन लीग ऑफ नेशंस में कितने मेंबर थे उसके रिलेटेड क्वेश्चन है, उसे भी आगे डिस्कस करेंगे। Who is currently chief of defence staff, CDS currently कौन है? जनरल बिपिन रावत जो है, he is currently chief of defence staff. OCR का फुल फॉर्म पूछा गया था, कंप्यूटर से रिलेटेड है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन का फुल फॉर्म है। वन किलोबाइट इक्वल्स टू कितना बाइट्स होता है पूछा गया था, तो हंड्रेड सॉरी one thousand twenty four जो है यहाँ पे बाइट्स होते हैं। One kilobytes is equal to one thousand twenty four kilobytes. इसी तरह मेगाबाइट पूछा जाएगा तो one zero two four kilobytes होंगे। तो ये भी हमने डिस्कस किया है, कंप्यूटर अवेयरनेस में सब कवर्ड अप है। Secretary general of United Nation currently कौन है? तो एंटोनियो गुटेरेस है, रिपीटेड क्वेश्चन है। पुलवामा अटैक कब हुआ था, डेट पूछा गया, फोर्टीन फरवरी 2019 को हुआ था, जम्मू एंड कश्मीर में ये हुआ था। जीएसएलवी का यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया, इसरो से रिलेटेड है, इसरो से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, इसरो के रिलेटेड वीडियो भी है, ऑल अबाउट इसरो हमने कवर अप कर दिया है। Zero sorry geo synchronous satellite launch vehicle जो है इसका फुल फॉर्म है। जीएसएलवी का फुल फॉर्म पूछा गया, उसके बाद जो है पीएसएलवी का भी फुल फॉर्म पूछा गया है, तो geo synchronous satellite launch vehicle जो है इसका फुल फॉर्म है। तो किस तरह रिलेटेड है आपको समझ में आ ही रहा है कि जीएसएलवी का पूछा गया तो फिर पीएसएलवी का भी बाद में शिफ्ट में पूछे गए। Eco friendly rocket Angara was launch by which country, तो रशिया के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया था। 2019 का करंट अफेयर है, 2019 से लॉन्च किया गया, 2019 में लॉन्च किया गया था। अंगारा जो है ये सैटेलाइट का नाम था, इको फ्रेंडली ये सैटेलाइट था। Second five year plan is based on, तो पीसी महालनोबिस के बारे में हमने जैसे आपको पहले बताया था, तो it is based on Mahalanobis model. Indian National Committee for Space Research, ISRO से पहले जो है ये ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था, ये जो है कमेटी हुआ करता था, इंस्कॉस्पर जो है इसका शॉर्ट फॉर्म है। कब एस्टेब्लिश किया गया था? 1962 में एस्टेब्लिश किया गया था। इसके बारे में पूछा गया था, किनके द्वारा सेटअप किया गया आगे जाके पूछा जा सकता है। विक्रम साराभाई जो है इनके द्वारा जो है जो है ये एस्टेब्लिश किया गया था। He is known as father of Indian space, तो विक्रम सार डॉक्टर विक्रम साराभाई जो है इन्हें कहा जाता है। Which scheme is launched for regional connectivity, तो उड़ान स्कीम जो है लॉन्च किया गया है फॉर रीजनल कनेक्टिविटी, उसका फुल फॉर्म है उड़े देश का आम नागरिक। लॉन्च कब हुआ था? फ्लैगशिप स्कीम है, बिल्कुल याद रखना, गवर्नमेंट फ्लैगशिप स्कीम है। Twenty seven April twenty seven April दो हज़ार सेवनटीन को लॉन्च हुआ था। इकोनॉमी ऑफ परमानेंस जो है ये बुक किसने लिखा है, ऑथर पूछा गया है, जेसी कुमारप्पा जो है ये बुक के ऑथर हैं। बुक्स एंड ऑथर बार बार बन रहे हैं, ये सवाल तो आपको देखने मिल रहा है। ऑथर ऑफ बुक चंद्रकांता यहाँ पे पूछा गया है, एक ही शिफ्ट में दो दो क्वेश्चंस बने, ऐसा जो है कॉमन है, कभी कभी दो दो भी बन जाते हैं। लास्ट वाला जो शिफ्ट हुआ था इसमें भी दो क्वेश्चन बने थे। देवकी नंदन खत्री जो है he was the author of book Chandrakanta. तो इस तरह के बुक के बारे में पूछा जा रहा है, चंद्रकांता बुक इनके द्वारा लिखा गया है, तमास के बारे में पूछा गया, तो ये जो पुराने जो बुक्स हैं इनके बारे में पूछा जाएगा। आगे चल के पूछा जा सकता है गीतांजलि किनके द्वारा लिखा गया, तो ये जो बुक्स है ना इनको बिल्कुल देख के जाना, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट बुक है। तानसेन कॉम्पोजिशन जो है किसमें जो है अपने म्यूजिकल जो वोकल म्यूजिक थे किसमें बेसिकली कंपोज करते थे पूछा गया, जैसे ख्याल होता है, रागा होता है, ध्रुपद होता है, तो ये जो थे he was one of the gem in Akbar's court, और ये जो अपना वोकल कंपोजिशन करते थे ध्रुपद में करते थे। In the absence of oxygen pyruvate must be converted into, तो ये जो है इसका सही जवाब है लैक्टिक एसिड। अनएरोबिक जब रेस्पिरेशन होता है तब ये होता है पायरुवेट जो है ये कन्वर्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड में, फिर जब मसल्स में जब लैक्टिक एसिड जमा हो जाते हैं उसके बाद जो है मसल फैटिग होता है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो है ये कब जो है इट वाज फाउंडेड, कौन सा ईयर पूछा गया है, यहाँ पे ये क्वेश्चन बार बार रिपीट भी हुआ है अलग अलग स्टेट में। 1957 में इसे जो है एस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रिया में जो है ये प्रेजेंट है। फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी पूछा गया तो nephron is the functional unit of kidney. Shimla agreement के बारे में पूछा गया, bilateral relation between India and Pakistan signed by prime minister Indira Gandhi and president of Pakistan J F Bhutto in Shimla on 2 July 1972। तो यहाँ पे डेट याद रखना है और जो लीडर्स थे जिनके भी साइन किया गया है, जो कंट्रीज हैं वो सब बिल्कुल ध्यान रखना है। नेबरिंग कंट्रीज के साथ इंटरनेशनल जो एग्रीमेंट साइन किए गए हैं बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। पूना पैक्ट के बारे में पूछा गया था, वह साइंड बाय तो Gandhi on the behalf of Hindu and Ambedkar on the behalf of depressed class. यहाँ पे एक्चुअल जो है गांधी जी जो थे उस समय जेल में थे, तो ये जो है Madan Mohan Malviya on behalf of Gandhi उन्होंने साइन किया था और अंबेडकर जो है भीमराव अंबेडकर जी जो है इनके द्वारा साइन किया गया था Poona pact. Bokaro steel plant is establish in the collaboration of, question बना है सोवियत यूनियन के द्वारा जो है ये इनके कोलैबोरेशन से बना था। तो हमने पहले भी कहा था कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस इस तरह बन रहे हैं, तो देखिए किस तरह हिंट होते जा रहे हैं, सब चीज़ जो है एक चेन में जो है जुड़े हुए हैं और कंप्लीटली जो है क्वेश्चन यहीं से बन रहे हैं। टेम्पल्स के पूछे जा रहे हैं तो टेम्पल्स भी यहाँ पे बार बार जो है रिपीट हो रहा है। कामाख्या टेम्पल ये कहाँ पे है, गुवाहाटी आसाम में प्रेजेंट है। अप्सरा न्यूक्लियर रिएक्टर लोकेटेड कहाँ पे है, तो ये मुंबई में लोकेटेड है। इससे पहले पूछा गया था पहला न्यूक्लियर रिएक्टर इंडिया का कौन सा है, तो अप्सरा है। Highest civil, highest civilian award of Croatia is recently given to 2019 में दिया गया था, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी को जो है ये दिया गया था। Who is the chairman of NITI Aayog, तो श्री नरेंद्र मोदी जो हैं, जो पीएम होंगे वही जो है चेयरमैन बनेंगे नीति आयोग का। तो श्री नरेंद्र मोदी जो है he is the chairman of NITI Aayog. Vikram Sarabhai space centre कहाँ पे लोकेटेड है, तिरुवनंतपुरम में लोकेटेड है। इंडियन मेन हॉकी टीम के कैप्टन कौन है 2020 में, मनप्रीत सिंह जो है ये कैप्टन है। Who is considered as father of modern economics, Adam Smith जो है इन्हें कहा जाता है father of modern economics. Father in different field, तो बार बार देखिए एक ना एक क्वेश्चन बन रहा है यहाँ से, बिल्कुल देख के आपको जाना है। Regulatory body related to operating in Indian capital market, तो सेबी जो है इसका रेगुलेटरी बॉडी है। तो सेबी का फुल फॉर्म देख के जाना, करंटली चेयरमैन कौन है देख के जरूर जाना, इससे भी क्वेश्चन आगे चल के बन सकता है। First website of world wide web पूछा गया था, सर्न जो है इसका वेबसाइट था ये, तो ये आज भी जो है कार्यरत है। ये जो है ये वेबसाइट जो था ये पहला जो है ये वेबसाइट था, कुछ यूरोपियन यूनियन न्यूक्लियर कुछ से ये रिलेटेड है, पूरा यहाँ पे याद नहीं है, लेकिन यहाँ पे कुछ, कुछ यूरोपियन, यूरोपियन न्यूक्लियर कुछ ये कमीशन से ये रिलेटेड है ये वेबसाइट। तो ये website it was the first website of world wide web.
फुल फॉर्म ऑफ कोबोल देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेजेस का फुल फॉर्म है। जनधन योजना जो है कब लॉन्च किया गया था, किनके द्वारा लॉन्च किया गया था? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था और ये 28 अगस्त 2014 को लॉन्च किया गया था। तो जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से भी बने हैं। Who coined the term Brexit, तो ब्रेक्सिट जो है अभी बहुत ज़्यादा कॉमन है, देखिए कितना करंट अफेयर ब्रेक्सिट से रिलेटेड है, पढ़ के जाना आगे बन सकता है। तो ये क्वेश्चन बना था who coined the term Brexit, तो पीटर विल्डिंग जो है इनके द्वारा ये जो है टर्म जो है ये कॉइन किया गया था। World most polluted city in 2018, 2018 का पूछा गया तो Gurugram was the most polluted city in the world 2018। Penicillin was discovered by Alexander Fleming जो है इनके द्वारा डिस्कवर किया गया था। Flag bearer in Asian Games 2018 पूछा गया है तो नीरज चोपड़ा ओपनिंग सेरेमनी में थे, रानी रामपाल जो है she was in the closing ceremony and she is the captain of women hockey team. Neeraj Chopra किससे रिलेटेड है? जैवलिन थ्रो से रिलेटेड है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो पता चल गया है फ्लैग बियरर ओपनिंग सेरेमनी में कौन था, क्लोजिंग सेरेमनी में कौन था। जैसे भी सवाल बने आगे चल के बन सकता है। अगर यहाँ पे ओपनिंग सेरेमनी पूछा गया हो तो आगे चल के क्लोजिंग सेरेमनी के रिलेटेड पूछा जा सकता है। एशियन गेम 2018 से लेकिन क्वेश्चन बने हैं, अच्छे खासे क्वेश्चन बने हैं। विनर 2020 ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में पूछा गया, women single Australian Open women single अगर हम यहाँ पे देखें तो सोफिया केनिन जो थी she was the winner. Chhattisgarh and Jharkhand were form, तो यहाँ पे पूछा गया छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड 2000 साल में जो है ये फॉर्म हुए थे। और अगर स्पेसिफिक पूरा डेट देखें तो छत्तीसगढ़ फर्स्ट नवंबर 2000 और झारखंड जो है 15 नवंबर 2000। United Nation Conference of Environment and Development, जिसका शॉर्ट फॉर्म है UNCED, is also known as Earth Summit. ये जो है अर्थ समिट के नाम से जाना जाता है। कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ब्राजील में हुआ था। एनवायरनमेंट से रिलेटेड है तो सवाल बनना ही है, तो यहाँ से बना था 1992 में ये हुआ था। तो ये बिल्कुल देख के जाना है, अर्थ समिट के नाम से भी इसे जाना जाता है। Which mountain is known as blue mountain, तो ब्लू माउंटेन के नाम से नीलगिरी को जाना जाता है, नीलगिरी ऑप्शन में प्रेजेंट था तो नीलगिरी यहाँ पे सही जवाब होगा। और एक माउंटेन जो है इसे भी ब्लू माउंटेन के नाम से जाना जाता है, मिजोरम में प्रेजेंट है, फॉन पुई जो है ये भी ब्लू माउंटेन के नाम से इसे भी जाना जाता है। तो जैसे भी आपको ऑप्शन मिले, देखिए जैसे ऑप्शन मिलना है वैसे आपको जो है यहाँ पे जवाब देना है। हमने दोनों ही यहाँ पे मेंशन कर रखा है। Sirajuddaula was the last independent Nawab of Bengal died, तो ये पूछा गया है 2 जुलाई 1757 ही डाइड इन मुर्शिदाबाद। तो सिराजुद्दौला से पहले भी क्वेश्चन बना था बैटल ऑफ प्लासी को लेके, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बना है। Article related to interstate trade और कॉमर्स, तो आर्टिकल 269 जो है इससे रिलेटेड है। ग्रेट डिप्रेशन 1929 कहाँ से स्टार्ट हुआ था पूछा गया था, कौन से कंट्री से, तो यूनाइटेड स्टेट से जो है स्टेट से ये स्टार्ट हुआ था ग्रेट डिप्रेशन 1929। और भी जो इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक जो डिजास्टर्स हुए थे, जैसे 2008 का एक हुआ था इकोनॉमिक डिजास्टर, फिर 2020 में भी जो है हुआ था due to lockdown and all sorts of thing. तो ये सब बिल्कुल आपको देख के जाना है 2008 में क्यों हुआ था, कौन से बैंक की वजह से हुआ था, कौन से अमेरिकन बैंक की वजह से जो है वो इकोनॉमिक क्राइसिस आया था, ये सब आगे पूछा जा सकता है। The time for actual data transfer after receiving the request for data from secondary storage is referred, तो ये डिस्क एक्सेस टाइम के तौर पे इसे रेफर किया जाता है। कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ऐसा बना था, इंडिया जैसे टाइगर है तो नेपाल का क्या है, तो नेपाल का नेशनल एनिमल जो है ये है काउ, इंडिया का तो टाइगर है तो नेपाल का काउ होगा, यहाँ पे काउ जो है सही जवाब होगा।
Indian atomic energy commission ये कहाँ पे है, तो सेटअप किया गया था, कहाँ पे है ये बिल्कुल देख लेना, यहाँ पे हमने मेंशन नहीं किया है, आगे चल के बन सकता है, लेकिन कब सेटअप किया गया था ये क्वेश्चन बना था अगस्त 1948 को जो है ये सेटअप किया गया था। फादर ऑफ इंडियन सिनेमा पूछा गया था, तो दादा साहेब फाल्के जो है इन्हें कहा जाता है father of Indian cinema. Full form of SLR पूछा गया था, बैंकिंग से रिलेटेड है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो जो है इसका फुल फॉर्म है। First round table conference convert from, तो कब से कब तक हुआ था ये पूछा गया है, तो 12 नवंबर 1930 से लेकर 19 जनवरी 1931 में लंदन में ऑर्गेनाइज किया गया था। Sanchi Stupa is located in, ये क्वेश्चन बना है, तो भोपाल जो है मध्य प्रदेश में ये लोकेटेड है। Name of Imperial Bank change to State Bank of India in which year, तो यहाँ पे जो अगर हम देखें तो ये क्वेश्चन बना है और ये भी क्वेश्चन बना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब नेशनलाइज हुआ था, तो 1955 में हुआ था। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है ये कब एस्टेब्लिश हुआ था, ये बिल्कुल आपको देख के जाना है। डेट यहाँ पे हमें एक्यूरेट याद नहीं है, लेकिन फिर भी जो भी याद है वो आपको बता रहे हैं। 1921 में शायद ये एस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन एक बार जरूर देख लेना, ठीक है। अभी यहाँ पे इतना याद नहीं है इंपीरियल बैंक कब जो है एस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन इसका name State Bank of India जो है चेंज किया गया था जुलाई 1995 को चेंज किया गया था, और State Bank of India nationalise भी हुआ था जुलाई 1995 में। Blood in which type of tissue, blood is sorry blood is which type of tissue पूछा गया, तो कनेक्टिव टिश्यू है and it is only the fluid tissue, ये भी सवाल बन सकता है, ओनली फ्लूइड टिश्यू, तो ये ब्लड है। चेयरमैनशिप स्पेशल इकोनॉमिक जोन का चेयरमैनशिप जो है करंटली किनको दिया गया है, श्री बाबा कल्याणी जो है इनको दिया गया है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है स्पेशल इकोनॉमिक एरियाज में जो है बनाए जाते हैं, जिसमें जिसके अंदर जो है बहुत अच्छे अच्छे जो कंपनीज हैं उनके ऑफिसेज होते हैं, IT companies हो गए, फार्मा कंपनी हो गए, जो भी अच्छे अच्छे जो कंपनीज होते हैं उसके अंदर जो होते हैं सेज जोन के अंदर जो है होते हैं, सेज जोन बनाया जाता है। अलग अलग स्टेट में प्रेजेंट है, जैसे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ये सब स्टेट में जो है प्रेजेंट है। My mother at 66 is a poem whose author is, तो यहाँ पे पोएम के बारे में पूछा गया ना कि बुक के बारे में। हुज ऑथर is, तो कमला दास जो है इसके ऑथर हैं। She is the author of book my mother at 66। International Atomic Energy Agency repeat हुआ है क्वेश्चन, कब जो है फाउंडेड एस्टेब्लिश कब हुआ था, 1957 को एस्टेब्लिश हुआ था। Famous craft of Lucknow, important art and craft embroideries देख के जाना, Static Gk में सब प्रेजेंट है। तो फेमस क्राफ्ट ऑफ लखनऊ पूछा गया, तो चिकन करी जो है it is the famous craft of Lucknow, famous embroidery भी कह सकते हैं, क्राफ्ट भी कह सकते हैं of Lucknow. Oil rise up to wink in a lamp because, तो ये तो फिजिक्स से क्वेश्चन है, कैपिलरी एक्शन के वजह से जो है ये होता है, कैपिलरिटी के वजह से ये जो है ये होता है। Famous mango variety of Junagadh Gujarat which is exported to other country, तो सैफ्रॉन मैंगो या फिर केसर मैंगो के नाम से जाना जाता है। जीआई टैग भी इसे 2011 में है जो है दिया गया था केसर मैंगो को या फिर सैफ्रॉन मैंगो को। ये जो है एक्सपोर्ट किया जाता है अदर कंट्रीज को, खास करके जूनागढ़ के गुजरात में उगाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो है हेडक्वार्टर पूछा गया है, काफी बार रिपीट भी हुआ है अलग अलग शिफ्ट में। जेनीवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। फोर्टेन का फुल फॉर्म रिपीटेड क्वेश्चन है, फॉर्मूला ट्रांसलेशन इसका जो है फुल फॉर्म है। सिंबल ऑफ मैग्नीशियम बिल्कुल बेसिक, ये एक्चुअली ये जो है ये इलेवेंथ जनवरी का था, सेकंड शिफ्ट बहुत ही ईजी शिफ्ट था और यहाँ पे देखिए किस तरह क्वेश्चंस बने हैं। सिंबल ऑफ मैग्नीशियम कुछ कुछ शिफ्ट जो है बहुत ही ईजी थे, जैसे इलेवन जनवरी का जो शिफ्ट था, इनिशियल जो शिफ्ट था ये कुछ ईजी थे, उसके बाद कुछ टफ शिफ्ट भी थे, लास्ट में जो है मॉडरेट शिफ्ट के क्वेश्चन थे।
मॉडरेट शिफ्ट लास्ट में अगर देखें ट्वेल्थ और थर्टीन का। Which vitamin help in blood clotting, तो विटामिन के जो है इसमें मदद करता है। Aedes mosquito is a vector for transmitting dengue dengue जो है बुखार ये फैलाता है एडेस मस्कीटो। इसी तरह आगे चल के पूछा जा सकता है फीमेल एनाफिलिस मस्कीटो से जैसे मलेरिया होता है, क्यूलेक्स मस्कीटो से फलेरिया होता है, फाइलेरिया होता है। तो ये सब बिल्कुल देख के जाना, अलग अलग जो मस्कीटोज हैं उनके द्वारा जो है कौन सा डिजीज स्प्रेड किया जाता है ये पूछा जा सकता है। Indira Gandhi memorial tulip garden जो है कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये जो है श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। World environment day fifth June को सेलिब्रेट किया जाता है, रिपीटेड क्वेश्चन है। पीएसएलवी देखिए यहाँ पे जीएस वहाँ पे पूछा गया था, जियो जियो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल पूछा गया था, यहाँ पे पूछा गया है पीएसएलवी का फुल फॉर्म पूछा गया है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इसका फुल फॉर्म है। व्हाइट टाइगर बुक ऑथर पूछा गया, अरविंद अदिगा जो है इसके ऑथर हैं। बुक्स एंड ऑथर बहुत कॉमन है, पूछा जा रहा है, कंप्यूटर के रिलेटेड क्वेश्चन जरूर बन रहा है, खास करके फुल फॉर्म। और बाकी अगर देखें तो यहाँ पे Static Gk क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हैं। Oscar award for best film 2020 repeated है, पैरासाइट को दिया गया है। Government of India announce the demonetisation of all 500 and 1000 bank notes, कब हुआ था? 8 नवंबर 2016 को ये हुआ था। National anthem of India was sung for the first time, तो ये कब गाया गया था? Indian National Congress of 27, जो ये कैलकाटा सेशन था बेसिकली 1911 का, यहाँ पे गाया गया था पहली बार ऑफ आईएनसी। और नेशनल सॉन्ग कब गाया गया था, क्या क्या हुआ था, सब इंपॉर्टेंट जितना भी सेशन है ना आईएनसी का, सबके ऊपर वीडियो है, अब बिल्कुल उस वीडियो को देख लेना, लिंक शायद डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सारे वीडियोस का। UN security council permanent and non permanent member कितने हैं, तो यहाँ पे 5 परमानेंट है, 10 नॉन परमानेंट है, रिपीटेड क्वेश्चन है। टोटल मेंबर जो है यहाँ पे 15 होते हैं, 5 परमानेंट होते हैं, 10 नॉन परमानेंट यहाँ पे मेंबर होते हैं। Purna Swaraj demanded in which session, तो आईएनसी के कौन से सेशन में पूर्ण स्वराज डिमांड किया गया था, तो लाहौर सेशन में ये डिमांड किया गया था ऑफ 1929। आगे चल क्वेश्चन बना 1929 के जो आईएनसी का सेशन था, प्रेसिडेंट कौन थे? जवाहरलाल नेहरू यहाँ पे प्रेसिडेंट थे। Which team is ranked 1 in T twenty international cricket, तो करेंटली देखें तो इंग्लैंड का रैंक 1 है, Australia 2, India third in T twenty international खास करके। Free and compulsory education for all children in age group, तो यहाँ पे बेसिकली एज ग्रुप पूछा गया है, तो ये जो है 6 टू 14 एज ग्रुप में ये दिया जाता है। तो आर्टिकल 21 ए के अंतर्गत जो है ये है, तो ये एज ग्रुप बेसिकली यहाँ पे पूछा गया था कितने से कितने एज ग्रुप तक ये जो है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दिया जाता है। Daughter of Shahjahan who help in construction of monument in Delhi, तो जहानारा बेगम जो है she help in construction in lots of monument, जिनमें से चांदनी चौक जो दिल्ली का है इनके द्वारा डिजाइन किया गया था। She was the eldest daughter of Shahjahan. When did Nadir Shah invaded India, ये पूछा गया है, तो नादिर शाह कहाँ से आए थे? ईरान से आए थे, उस समय नाम था पर्सिया। बैटल ऑफ करनाल जो है ये हुआ था 1739 को, so he invaded India during March 1739, जहाँ पे इन्होंने जो है मोहम्मद शाह जो मुगल उस समय एम्परर थे इनको हराकर बैटल ऑफ करनाल में इन्होंने पीकॉक, पीकॉक जो थ्रोन है इसे जो है लूट कर ले गए थे।
Full form of MRTP यहाँ पे पूछा गया, monopolistic and restrictive trade practice इसका फुल फॉर्म है। Ajanta cave located in which state, तो ये जो है औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र में लोकेटेड है। Russia highest state honour award order of Saint Andrew and Apostle 2019 is given to, ये जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया था। Bill has been passed by both the houses, it is sent to, तो फाइनली ये जो है प्रेसिडेंट को सेंड कर दिया जाता है अंडर आर्टिकल 111। आर्टिकल इसका जरूर देख लेना, कंफर्म नहीं है फिर भी जो पता है वो आपको बता रहे हैं अभी। तो आर्टिकल 111 के अंतर्गत जो है ये होता है, फाइनल जो है प्रेसिडेंट को ये भेज दिया जाता है जब दोनों हाउसेज जो, जो है ये पास हो जाता है, प्रेसिडेंट के अप्रूवल के लिए भेज दिया जाता है। Study of animal is called यहाँ पे पूछा गया, जूलॉजी कहा जाता है। स्टडी ऑफ प्लांट को बॉटनी कहा जाता है। Minimum age limit for person to be the member of पंचायती समिति, पंचायत समिति तो 21 ईयर, पंचायत, पंचायत मेंबर बनने के लिए मिनिमम जो है ट्वेंटी ट्वेंटी वन ईयर यहाँ पे रिक्वायर्ड है। बहुरूपी गांधी बुक ऑथर के बारे में पूछा गया, अन्नू बंदोपाध्याय जो है she was the author of Bahurupi Gandhi. Moplah यहाँ पे रिबिलियन के बारे में पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। मोपिला रिबिलियन के बारे में पूछा गया है, ये कहाँ पे हुआ था, कौन से ईयर में हुआ था, तो 1921 मालाबार रीजन ऑफ केरला में हुआ था। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल कब एस्टेब्लिश हुआ था, तो 15 जनवरी 1784 को ये एस्टेब्लिश हुआ था। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कब एस्टेब्लिश हुआ था, देखिए कितने रिपीटेड हैं यहाँ पे क्वेश्चन, तो यहाँ पे जो है 1 जनवरी 1995 को जो है ये एस्टेब्लिश हुआ था। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से पहले काफ़ी सारे क्वेश्चन बने, इसी तरह वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से देखना बिल्कुल कब एस्टेब्लिश हुआ था देख लेना, इसका हेडक्वार्टर तो आपको पता ही होगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का। इसी तरह वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का भी बिल्कुल देख लेना कब एस्टेब्लिश किया गया था। कोणार्क सन टेम्पल कहाँ पे है, टेम्पल से जो है क्वेश्चन बन रहे हैं, तो पूरी ओडिशा में प्रेजेंट है। जल क्रांति अभियान के बारे में पूछा गया था, तो कब लॉन्च किया गया है, तो ये जो है फिफ्थ जून 2015 को लॉन्च किया गया था by Uma Bharti. First Indian women to get Booker prize यहाँ पे अरुंधति रॉय को दिया गया था, गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स 1997 में ये दिया गया था। फिर इसी जो है दिन सेकंड फेज में भी क्वेश्चन यही बना था कि गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स का ऑथर कौन है, तो अरुंधति रॉय इसके ऑथर हैं। सिक्सटीन स्पीकर ऑफ लोकसभा, तो सुमित्रा महाजन जो थी, she was the sixteen speaker of Lok Sabha, seventeen जो है ओम बिरला है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में पूछा गया था, जो लीगली जो इंटरनेशनल एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है, जो यहाँ पे आपको बेसिकली समझा देते हैं कि क्वेश्चन क्या था। यहाँ पे हमने सिर्फ मेंशन किया है कि इस तरह का क्वेश्चन बना था। जितने भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट होते हैं इनको बेसिकली रजिस्टर कौन करता है, इनको एडमिनिस्टर कौन करता है, और साथ में जो है लीगल प्रोटेक्शन कौन देता है, कौन से इंटरनेशनल कन्वेंशन के जो है अंतर्गत जो है लीगल जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाता है। तो ये जो है यूनेस्को के अंतर्गत होता है। तो ये क्वेश्चन बना था, इस तरह एक क्वेश्चन बना था। गुरु नानक साहेब के जो है यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पूछा गया था 29 नवंबर 1469 को जो है गुरु नानक जी का जो है यहाँ पे जो है इनका जन्म हुआ था 1469 को। व्हाट इज ऑपरेटिंग सिस्टम, तो डेफिनेशन हमने लिख दिया है यहाँ पे, तो जो भी ऑप्शन एकदम सटीक बैठता है वो जो है इसका सही आंसर होगा। आगे चल के सर्च इंजन के बारे में पूछा जा सकता है, व्हाट इज सर्च इंजन, तो बिल्कुल ये सब बिल्कुल आपको देखे जाना है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, software that merges computer hardware, computer resources and provides common service for computer program, इसका ये जो है ये ऑपरेटिंग सिस्टम का डेफिनेशन है। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, अलवर राजस्थान में प्रेजेंट है। Who Who was not involve in Kakori train conspiracy, ये एक क्वेश्चन बना था। तो यहाँ पे जितने नाम है जो जो इन्वॉल्व थे ये यहाँ पे हमने लिख दिया है। राम प्रसाद बिस्मिल जो थे, it was Kakori train conspiracy जो था, कॉन्स्पिरेसी जो था इनके द्वारा लेड किया गया था बाय राम प्रसाद बिस्मिल। एमनेस्टी इंटरनेशनल के बारे में पूछा गया था किससे रिलेटेड है, तो ह्यूमन राइट से ये रिलेटेड है, specially freedom of speech and conscience and the right against torture, इससे जो है ये रिलेटेड है। आगे चल के हेडक्वार्टर पूछा जा सकता है लंदन, और कब एस्टेब्लिश हुआ था, 1961 को ये एस्टेब्लिश हुआ था। तो ये सारे डेट आप ध्यान रखना, हेडक्वार्टर याद रखना, किससे रिलेटेड है, ह्यूमन राइट से जो है ये रिलेटेड है। LOC between India and Pakistan was establish in which year, तो ये पूछा गया है। बेसिकली शिमला एग्रीमेंट में ये सारे जो है हुए थे। एलओसी के पहले ये क्या लाइन, लाइन का नाम क्या था ये भी पूछा जा सकता है। तो इससे पहले एलओसी का जो लाइन जो है, इससे पहले इसका नाम था सीज फायर लाइन का नाम था, याद रखना सीज फायर लाइन जो है इसका नाम था। शिमला एग्रीमेंट के बाद जो है ये एलओसी जो है यहाँ पे डिक्लेयर किया जाता है। जितने एग्रीमेंट है प्लीज उसे देख लेना, सवाल काफी ज्यादा डायरेक्टली इनडायरेक्टली वहां से बन रहे हैं। President of news broadcast association, तो रजत शर्मा जो है करंटली इसके प्रेसिडेंट हैं। Indian women to be elected a fellow of Royal Society London, तो यहाँ पे 2019 में जो है ये साइंटिस्ट हैं, she is scientist doctor Gagandeep Kang जो है, she is the Indian women scientist and she was first fellow to be the elected in Royal Society of London. 2019 को ये हुआ था, तो 2019 का ये करंट अफेयर है। Kajri folk music is from which state, तो ये उत्तर प्रदेश से जो है, साथ में उत्तर प्रदेश बिहार दोनों ऑप्शन एक साथ आपको नहीं मिलेंगे, तो एक ही ऑप्शन मिलेगा। तो Kajri folk music it is related to which session, season भी पूछा जा सकता है, सेशन नहीं which season, तो ये जो है मानसून सेशन सीजन से जो है रिलेटेड है, और साथ में जो है इसके ज़्यादातर सॉन्ग जो है ये रेन से रिलेटेड है। Who is known as milk man of India, repeated है क्वेश्चन, वर्गीस कुरियन जो है he is known as milk man of India. Border Road Organisation जो है कब एस्टेब्लिश किया गया था, आगे चल के हेडक्वार्टर पूछा जा सकता है, तो इसका हेडक्वार्टर जो है ये न्यू दिल्ली में प्रेजेंट है और ये जो है एस्टेब्लिश हुआ था 1960 में। जीएटीटी, वही जीएटीटी जो अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है करेंटली वर्ल्ड और ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत, तो इसका फुल फॉर्म पूछा गया है general agreement on tariff and trade, इसका फुल फॉर्म है। सौभाग्य स्कीम के द्वारा बारे में पूछा गया था कब स्टार्ट हुआ है, तो 25 सितंबर 2017 को स्टार्ट किया गया है। क्वेश्चन एक ऐसा बना था, पंजाब का चंडीगढ़ है तो ये कैपिटल है, तो हरियाणा का कैपिटल भी चंडीगढ़ है, तो ये क्वेश्चन ये बना था। Article related to appointment of governor, तो article 155 is related to appointment of governor. Governor को कौन अपॉइंट करता है? President. Bhilai steel plant is in which state, तो छत्तीसगढ़ में प्रेजेंट है। Which Muslim leader oppose formation of Pakistan, Maulana Hussain Ahmad Madani जो थे ही oppose the formation of Pakistan. League Muslim leader who oppose the formation of Pakistan, तो ये जो है सही जवाब है। लीग ऑफ नेशन पहले भी हमने बात किया था, यूनाइटेड नेशन से पहले जो है वर्ल्ड वॉर वन के बाद लीग ऑफ नेशन बनाया गया था। कितने मेंबर हैं ये देख लेना, कंफर्म हम अभी नहीं है, शायद 68 या 63 मेंबर कुछ हैं ऐसे, तो एक बार देख लेना लीग ऑफ नेशंस के कितने मेंबर थे जब ये वर्ल्ड वॉर वन के बाद बना था। तो करंटली इसका जो नया जो नाम है, नया जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये है यूनाइटेड नेशन। मैनोरा फोर्ट के बारे में पूछा गया था, is located in which state, तो ये तमिलनाडु में लोकेटेड है नियर तंजावुर।
Governor general of Bengal 1793 पूछा गया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस जो थे ये 28 अक्टूबर 1793 तक ये जो थे ये गवर्नर जनरल थे। भूपेन हजारिका के बारे में पूछा गया है, was from, he was from Assam. World Trade Organization headquarter पूछा गया, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो जेनीवा इसका हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी सेशन 1929 में, तो जवाहरलाल नेहरू जो है इसके प्रेसिडेंट थे। तो 1929 के रिलेटेड आगे भी क्वेश्चन बना है और यहाँ पे भी बना, आईएनसी के सारे सेशन के जो है रिलेटेड क्वेश्चन बन रहे हैं। Which city is called city of palaces, तो कोलकाता को कहा जाता है city of palaces. Swaraj party was founded in which year, तो ये जो है फर्स्ट जनवरी 1923 को स्वराज पार्टी बना था। किनके लीडर कौन थे यहाँ पे? चितरंजन दास, उसके बाद जो है मोतीलाल नेहरू, ये सब जो है यहाँ पे लीडर थे, इनके द्वारा जो है ये बनाया गया था Swaraj party. Solar cell works on the principle of physics से जो है क्वेश्चन है, खास करके फेनोमेना प्रिंसिपल पूछा जा रहा है। इससे पहले जो है लैम्प के रिलेटेड जो क्वेश्चंस बने थे तो कैपिलरिटी पे काम करता है। इसी तरह solar cell work on which phenomena, it works on photovoltaic effect. C plus plus is a it is a high level language. United Nation Organisation Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। फादर ऑफ बॉटनी पूछा गया था, थियोफेरेटस जो है इन्हें कहा जाता है father of botany. India first female ICC match referee, current affairs सवाल है, 2019 का सवाल है। GS Lakshmi Jyoti, she was the first female ICC match referee. How many time India reach ICC World Cup finals, ये पूछा गया है। तो इंडिया जो है तीन बार यहाँ पे आईसीसी वर्ल्ड कप फाइनल पहुंचा था। एक बार 1983 में जब इंडिया ने जीता था पहली बार, एक बार 2003 में और एक बार जो है 2011 में जब इन्होंने जीता था श्रीलंका को हराकर। First governor general of India independent India, तो यहाँ पे Lord Mountbatten was the first governor general of independent India. Who is known as Napoleon of India, ये पूछा गया है। लास्ट वाले शिफ्ट का ये सारे क्वेश्चन हैं। समुद्रगुप्ता जो है इन्हें कहा जाता है नेपोलियन ऑफ इंडिया। और रिपीटेड ये क्वेश्चन है, ए एस सी आई ए का जो है फुल फॉर्म क्या है? American standard code for information interchange जो है इसका फुल फॉर्म है। कंप्यूटर प्रोसेस इंस्ट्रक्शन और एनी अदर डेटा, तो इसे क्या यूज करके प्रोसेस करते हैं? तो बाइनरी कोड ये यूज करते हैं कंप्यूटर टू प्रोसेस इंस्ट्रक्शन और डेटा। बाइनरी कोड क्या होता है? जीरो और वन, बेसिकली यही होता है। इस जितने भी इंपॉर्टेंट जो भी इंस्ट्रक्शन प्रोसेस किया जाता है बाइनरी कोड ही यूज किया जाता है कंप्यूटर के द्वारा। वेयर is Jallianwala Bagh, तो ये पूछा गया, तो जलियांवाला बाग मैसेकर के रिलेटेड तो कितने सारे क्वेश्चन बने हैं, तो अमृतसर में ये प्रेजेंट है। नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर कहाँ पे है? तो ये इसरो का ही एक यूनिट है, फुल फ्लेज यूनिट है, ये हैदराबाद में प्रेजेंट है। Narendra Modi has been conferred with prestigious Zayed medal, किन कौन से कंट्री के द्वारा? तो ये यूएई के द्वारा दिया गया है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा जो है ये दिया गया है to our prime minister mister Narendra Modi. Hind Swaraj was written by, तो ये महात्मा गांधी के द्वारा जो है लिखा गया था। Energy carrying molecule found in cell of all living things, तो जो है इसका जो एनर्जी मॉलिक्यूल्स किन्हें कहा जाता है? एटीपी को जो है ये कहा जाता है। एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट इसका फुल फॉर्म है। हुमायूं नामा किनके द्वारा लिखा गया है? यहाँ दो बुक के बारे में पूछे गए हैं, खास करके बहुत सारे शिफ्ट में से भी हुए हैं, दो बुक के बारे में पूछे गए हैं। तो हुमायूं नामा जो है एक गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया, रिपीटेड ये क्वेश्चन है। Organisation related to social and economic justice through setting international level standard, तो ये है आईएलओ, ये जो है इंटरनेशनल सॉरी यूनाइटेड नेशंस के अंतर्गत आता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का फुल फॉर्म है। आर्यभट्टा के बारे में पूछा गया था, ये जो सैटेलाइट है कहाँ से लॉन्च किया गया था, ये शायद पूछा गया था, या कौन से रॉकेट से लॉन्च किया गया था। आर्यभट्टा के रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस बने थे, तो डेट याद रखना कब लॉन्च किया गया था। ये फर्स्ट सैटेलाइट था ऑफ इंडिया और ये जो है सोवियत यूनियन से लॉन्च, इनके मदद से लॉन्च किया गया था। कपुस्टिन यार से ये लॉन्च किया गया था, 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया था। रॉकेट का नाम था सोवियत कॉस्मोस 3M जो है ये रॉकेट का नाम था। 2018 फीफा वर्ल्ड कप किनके द्वारा जीता गया था, कौन से कंट्री के द्वारा, यह पूछा गया था, यह था फ्रांस। तो जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे उनको हमने यहाँ पे कवर अप किया। जो भी क्वेश्चंस बेसिकली हमें मिले थे, सारे क्वेश्चंस तो मिलना पॉसिबल नहीं है, forty out of forty tough questions भी बहुत सारे स्टूडेंट को याद नहीं रहता है। फिर भी जो भी हमने करेक्ट कर पाया इस दौरान फर्स्ट फेज में 28 दिसंबर से लेकर 13 फरवरी 2021 तक सबको कवर अप यहाँ पे किया, सारी चीज़ जो है यहाँ पे डिस्कस किया। आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा, पता चल गया होगा कि किस तरह के जो क्वेश्चन बन रहे हैं, क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा मदद जो है पहुँचने वाला है बहुत सारे स्टूडेंट्स को। Please do share this video, this kind request to you, please do share this video. Thank you, all the best.